सकल प्राथमिक उत्पादकता यानी सकल इसको किसको बोलेंगे अपन? जीपीपी को बोलेंगे। तो ये जीपीपी को रिप्रेजेंट कर रहा है। सदैव नेट प्राथमिक उत्पादकता यानी एनपीपी से क्या होती है? अधिक होती है। तो बिल्कुल सही बात है, ये स्टेटमेंट क्या हो गया? हेलो बच्चों, आज अपन बायोलॉजी की टेंथ यूनिट इकोलॉजी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसके अंदर तीन चैप्टर इस बार एनटीए ने रखे हैं, organism and population, ecosystem and biodiversity. तो हम सबसे पहले organism and population के पिछले पाँच सालों में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उनके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। अपन क्वेश्चन को डिस्कस करने के साथ साथ उसके ncert के रेफरेंस देते हुए या ncert लाइन टू लाइन अपन रीड करते हुए अपन ये देखेंगे कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया है। तो जब भी आप देखते हो ncert के लाइन टू लाइन पढ़ते हो तो कुछ ऐसे topics हैं जिनसे पर्टिकुलर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज अपन वही देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से वो टॉपिक है जिनसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। चलो अभी बात करते हैं अपन क्वेश्चन के साथ। देखो फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है <clears throat> neet 2021 का। ये क्या बोल रहा है, मैच लिस्ट वन और लिस्ट टू, दो लिस्ट दे रखी है आपको, यानी ये अडेप्टेशन के बारे में दे रहा है। तो आपको कुछ अडेप्टेशन दे रखे हैं, जैसे एलेंस रूल है, फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन है, बिहेवियरल अडेप्टेशन है और बायोकेमिकल अडेप्टेशन है। तो इसके एग्जाम्पल्स क्या-क्या हैं उनके बारे में हम देखते हैं कि भाई कौन सा किसका एग्जाम्पल्स है। तो हम ncert के पहले अडेप्टेशन पॉइंट को अपन रीड करते हैं, ठीक है। चलो देखो सबसे पहले अपन देखते हैं अडेप्टेशन, ठीक है। देखिए अडेप्टेशन ये है अगेंस्ट किसके, एबायोटिक फैक्टर के अगेंस्ट कौन-कौन से अडेप्टेशन है उनके बारे में ये अपने को बता रहा है। तो देखो सबसे पहले अपन देखते हैं क्या है। While considering the various alternative available to organism for coping with extreme in their environment, we have seen that some are able to respond through certain physiological adjustment while other, other do so <clears throat> behavioral migration, <clears throat> migrating temporarily to less stressful habit. देखो अगर हम अडेप्टेशन की बात करें तो इस एनवायरनमेंट में बहुत सारी ऐसे स्ट्रेसफुल कंडीशंस होती है, तो कुछ ऐसे organism होते हैं कि उस स्ट्रेसफुल कंडीशन को अवॉइड करने के लिए माइग्रेट कर जाते हैं। लेकिन अगर हम कुछ प्लांट वगैरह की इनकी बात करें तो ये इजीली माइग्रेट नहीं कर सकते, माइग्रेट ही नहीं कर पाते। और बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जो माइग्रेट नहीं कर पाते। तो जब ऐसे organism जो माइग्रेट नहीं कर पाते या उस स्ट्रेसफुल जो कंडीशन है उसको अवॉइड नहीं कर पाते, तो वो क्या कर लेते हैं, उसी इन्वायरमेंट में अडेप्ट हो जाते हैं, अडेप्टेशन शो करते हैं। देखो क्या क्या बोल रहा है, कौन कौन से, these response are also actually their adaptation, so we can say that adaptation is any attribute of organism कोई से भी एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं, कौन कौन से, मॉर्फोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल एंड बिहेवियरल। यानी कोई भी ऑर्गेनिज्म अडेप्टेशन कौन कौन से शो कर सकता है, एक तो मॉर्फोलॉजिकल, दूसरा बिहेवियरल और तीसरा कौन सा, फिजियोलॉजिकल। ठीक है, नेक्स्ट बोल रहा है that enable the organism to survive and reproduce in its habitat. एक ऑर्गेनिज्म को सर्वाइव करवाने नहीं, वहां पे रिप्रोड्यूस करवाने के लिए भी क्या करते हैं, वो अडेप्ट करवाते हैं। Many adaptation have evolved over a long evolutionary time and are genetically fixed. यानी अगर हम इवोल्यूशन की बात करें बहुत लंबे समय से, तो अडेप्टेशन एक इवोल्यूशन की प्रोसेस है, ठीक है, और इस इवोल्यूशन की प्रोसेस के बाद जो प्रोजेनी बन रही है उसमें वो अडेप्टेशन क्या हो चुका है, फिक्स हो चुका है। जैसे अगर हम एक कैक्टस की बात करें कि कैक्टस की लीफ स्पाइन में कन्वर्ट हो जाती है, तो उसकी जब कैक्टस की नेक्स्ट जनरेशन आएगी तो उसमें स्पाइन ऑलरेडी होगी, यानी वो जेनेटिकली क्या हो चुका है, अडेप्टेशन फिक्स हो चुका है, उसको मॉडिफाई होने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट बोला है many adaptation have evolved long evolution fix genetically fix in the absence of an external source of water the kangaroo. Example number 1 क्या बोल रहा है, in the absence of an external source of water, जब बाहर वाटर की कमी हो तो the kangaroo rat in northern American desert, कहाँ का, नॉर्थन अमेरिकन डेजर्ट का जो कंगारू रेट है is capable of meeting all its water requirement through its internal fat oxidation. यानी जब अगर आप कंगारू रेट की बात करोगे जो नॉर्थन डेजर्ट के अंदर प्रेजेंट है, नॉर्थन अमेरिकन डेजर्ट के अंदर, तो उसको वाटर अवेलेबल नहीं होता, तो ये वाटर को अवेलेबल करवाने के लिए बॉडी के अंदर क्या करता है, फैट का ऑक्सीडेशन, और जब फैट का ऑक्सीडेशन करता है तो एक बाई प्रोडक्ट वाटर निकलता है, उसी को बॉडी में क्या करता है, यूटिलाइज करता है। तो meeting all its water requirement through its internal fat oxidation in which water is a by product. जो वाटर क्या है, बाई प्रोडक्ट है। दूसरा तरीका क्या अपनाता है, देखो, it also has the ability to <coughs> concentrate its urine so that a minimal volume of water is used to remove excretory product. पहला तो क्या करता है कि वाटर की जितनी भी रिक्वायरमेंट है वो कहाँ से करता है, अपनी बॉडी के अंदर फैट का ऑक्सीडेशन करता है और बाई प्रोडक्ट जो वाटर निकलता है उसको बॉडी में यूटिलाइज करता है। दूसरा क्या करता है कि जब ये यूरिन को एक्सक्रीट करता है तो उसको इतनी कंसंट्रेट स्टेट में <coughs> रिलीज करता है ताकि वाटर लॉस क्या हो, कम से कम हो। तो ये एक हो गया अडेप्टेशन, जिसको बोलते हैं हम फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन। ये आपको किसमें देखने को मिलेगा, कंगारू रेट। नेक्स्ट, नेक्स्ट बोल रहा है मेनी डेजर्ट प्लांट, अगर हम डेजर्ट प्लांट की बात करें, हैव ए थिक क्यूटिकल। पहला मॉडिफिकेशन क्या है, thick cuticle on their leaf surface And have their stomata arranged in deep pits to minimize water loss through transpiration. यानी अगर आप डेजर्ट प्लांट की बात करोगे तो डेजर्ट प्लांट में पहला तो क्या मिलेगा, लीफ के ऊपर, लीफ के सरफेस पे थिक क्यूटिकल मिलेगी। दूसरा क्या होगा, इनके जो स्टोमेटा होंगे वो डीप पिट्स में प्रेजेंट होंगे, यानी इनको सघन स्टोमेटा बोलते हैं। ठीक है, ये दोनों के दोनों क्या है, ट्रांसपिरेशन के <clears throat> जो वाटर लॉस है ट्रांसपिरेशन में उसको कम करने के लिए एक टाइप का अडेप्टेशन। नेक्स्ट बोलते also have a special photosynthetic pathway CAM, जिसको हम क्या बोलते हैं, CAM, crassulacean acid metabolism pathway. तो कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, केम पाथवे। और केम पाथवे में क्या होते हैं, इनके स्टोमेटा डे में तो ऑफ रह, बंद रहते हैं, जबकि नाइट में क्या होते हैं, ओपन होते हैं। तो क्या बोल रहा है, they have, they also have special photosynthetic pathway CAM that enable their stomata to remain closed during daytime, यानी डे टाइम में तो क्या रहेंगे, क्लोज रहेंगे। Some desert plant like Opuntia have no leaves, जैसे अगर अपन ओपेंसिया की बात करें तो उसमें लीफ क्या होगी, एब्सेंट होगी। They are reduce to spine, क्यों, क्यों एब्सेंट होगी, क्योंकि वो किसमें रिड्यूस हो जाती है, स्पाइन में। And the photosynthetic function is take over by flattened stem, और फोटोसिंथेसिस का काम कौन करता है, स्टेम करता है। तो ये भी एक टाइप का क्या है, अडेप्टेशन। फिर बोल रहा है mammals are, mammals from colder climate generally have shorter ear and limb to minimize heat loss. This is called Allen's rule. देखो एलन रूल क्या बोलता है, एलन रूल बोलता है ऐसे मैमल्स जो पोलर रीजन में सर्वाइव करते हैं या पोलर रीजन में प्रेजेंट है, उनके एक्सटर्नल अपेंडेजेस क्या होते हैं, छोटे होते हैं। क्यों? ताकि सरफेस एरिया क्या हो, मिनिमाइज हो, जिसकी वजह से हीट लॉस हो मिनिमम। तो क्या बोल रहा है, पहला क्या बोल रहा है, mammals from colder climate generally have short ear and limb to minimize heat loss. इसको क्या बोलते हैं हम, Allen's rule. In the polar sea, किसकी बात करें हम, पोलर सीज की बात करें, एक्वेटिक मैमल्स लाइक सील, किसकी बात हो रही है, seal have a thick layer, जिसको हम ब्लबर बोलते हैं। क्या बोलेंगे, ब्लबर। जैसे सील की बात करें जो कि पोलर <clears throat> रीजन के सीज के अंदर प्रेजेंट होती है, उस सील की स्किन के नीचे एक फैट की लेयर प्रेजेंट होती है, थिक लेयर, जिसको हम क्या बोलते हैं, ब्लबर। और काम क्या करती है, below their skin that act as insulator and reduce loss of body heat, जो इंसुलेटर की तरह वर्क करती है और बॉडी से जो हीट लॉस होती है उसको क्या करती है, प्रिवेंट करती है। Some organism possess adaptation that are physiological which allow them respond quickly to stressful situation. बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनके अंदर क्या होता है, फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन होते हैं जो स्ट्रेसफुल कंडीशन में क्विकली क्या करते हैं, रेस्पॉन्स हो करते हैं। देखिए, if you had ever been to any high altitude place, अगर अपन हाई एल्टीट्यूड या मोर देन <coughs> 3500 मीटर, जैसे रोहतांग पास नियर मनाली या मानसरोवर या चाइना ऑक्यूपाइड तिब्बत, इनकी बात करें अपन, तो you must have experienced what is called altitude sickness. तो आपने सुना होगा कि जब अपन हाई एल्टीट्यूड पे जाते हैं तो वहाँ पे एल्टीट्यूड सिकनेस होती है। क्या होती है उसके बारे में बता रहा है। क्या बोल रहा है, इट्स सिम्टम इंक्लूड, इसकी सिम्टम्स क्या क्या है ध्यान रखना, nausea, fainting and heart palpitation. तो क्या क्या देखने को मिल रही है आपको, एक तो देखने को मिल रहा है नोजिया कंडीशन हो जाती है, दूसरा फेटिंग हो जाता है, और तीसरा क्या होता है हार्ट पाल्पिटेशन। नेक्स्ट बोला है this is because in the low atmospheric pressure of high altitude. अब ये सारी सिकनेस किसकी वजह से होती है, क्योंकि हाई एल्टीट्यूड पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अच्छा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो गया तो क्या होने वाला है, अभी देखते हैं क्या होगा। The body does not get enough oxygen. जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर लो हो जाता है तो अपनी बॉडी सफिशियंट अमाउंट में ऑक्सीजन नहीं ले पाती, तो उसकी वजह से फिर बॉडी क्या करती है, but gradually you get acclimatized and stop experience, experiencing altitude sickness. थोड़े थोड़े टाइम बाद आप क्या देखोगे, कुछ दिनों में आपको एल्टीट्यूड सिकनेस दिखना कम हो जाएगा। क्यों? How did, how did your body solve this problem? इस, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करती है, देखो क्या बोल रहा है, the body compensate low oxygen availability by increasing red blood cell production. पहला काम क्या करती है, इस प्रॉब्लम को क्योर करने के लिए पहला बॉडी क्या करती है, आरबीसी का प्रोडक्शन बढ़ाती है, यानी आरबीसी के नंबर इंक्रीज हो जाते हैं बॉडी में। दूसरा क्या करता है, decreasing, decreasing the binding affinity of haemoglobin and increasing breathing rate. तो पहला काम क्या करेगा, आरबीसी का प्रोडक्शन बढ़ाएगा, दूसरा हीमोग्लोबिन की बाइंडिंग एफिशिएंसी क्या कर देगा, कम कर देगा, और तीसरा ब्रीदिंग रेट क्या करेगा, बढ़ाएगा। ये तीनों चीज करके एल्टीट्यूड सिकनेस, सिकनेस को क्या करता है, अवॉइड करता है। तो ये एक टाइप का क्या हो गया, फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन देखने को मिलता है। ठीक है, <coughs> increasing breathing rate. Many tribe, अगर आप मेनी ट्राइब्स की बात करें, क्या बोल रहे हैं, many tribes live in the high altitude Himalayas, find out they normally have higher red blood cell count than people living in plain. हाँ सही बात है, जब आप एक प्लेन वाले ह्यूमन की और एक हाई एल्टीट्यूड वाले ह्यूमन के दोनों के अंदर आरबीसी काउंट को कंपेयर करोगे तो आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। प्लेन वाले में आरबीसी के नंबर कम होंगे, जबकि हाई एल्टीट्यूड वाले में आरबीसी के नंबर क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। ठीक है, नेक्स्ट बोल रहा है in most animal the metabolic reaction and hence all the physiological function proceed optimally in narrow temperature range in human 37. हाँ सही बात है, हर organism के अंदर एंजाइम की जो फंक्शन की जो टेम्परेचर की रेंज होती है वो एक बहुत नैरो रेंज होती है, जहां पर वो ऑप्टिमम क्या करते हैं, फंक्शन करते हैं। जैसे अगर हम बात करें किसकी, ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन के बॉडी का टेम्परेचर कितना है, 37 डिग्री है। तो ह्यूमन के जितने भी एंजाइम्स फंक्शन करते हैं वो 37 डिग्री पे फंक्शन करते हैं, ठीक है। उसके अलावा क्या बोल रहा है, बट देयर आर माइक्रोब्स, अगर हम आर्की बैक्टीरिया की बात करें, microbes that flourish in hot spring and deep sea hydrothermal vent where temperature far exceed 100 degree centigrade. तो अगर अपन ह्यूमन की बात करें तो वहां पर एंजाइम एक्टिविटी कितनी 37 डिग्री पे, जबकि अब एक आर्की बैक्टीरिया की बात करें तो वहां पर कितना होगा, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे भी उनकी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी होती है। नेक्स्ट बोल रहा है many fishes thrive in Antarctic water where the temperature is always below zero. अगर हम किसकी बात करें, अंटार्कटिक फिश की बात करें तो वहां पर क्या देखोगे, अंटार्कटिक में हमेशा टेम्परेचर जीरो के नीचे मिलेगा। फिर बोल रहा है how do, how do they manage to keep their body fluid from freezing. तो ये अपने बॉडी के, अ, जो फ्लूइड है उसको फ्रीजिंग होने से कैसे बचाते हैं, तो इनके साइटोप्लाज्म में या इनके बॉडी के फ्लूइड में क्या देखने को मिलता है, एंटी फ्रीज प्रोटीन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से क्या होगा, इनका जो साइटोप्लाज्म है उसका फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। नेक्स्ट बोल रहा है a large variety of marine invertebrate and fishes live at great depth in the ocean where the pressure could be more than 100 times the normal atmospheric pressure that we experience. कुछ ऐसे फिशेस भी होती है जो डीप ओशियन में प्रेजेंट होती है, जहां पर नॉर्मल यहाँ के एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कंपैरिजन में 100 टाइम से भी ज़्यादा क्या होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, फिर भी वो वहाँ पे प्रेजेंट होती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर उनके पास स्पेशल टाइप के एंजाइम्स देखने को मिलते हैं, जैसे एलडीएच वगैरह। How do they live under such crucial pressure and do have any special enzyme? Yes. Organism living in such extreme environment so fascinating array of biochemical adaptation. और जितने भी ये देखें सारे के सारे कौन से एडेप्टेशन है, बायोकेमिकल एडेप्टेशन है। अब अपन बात करते हैं बिहेवियरल एडेप्टेशन की। तो क्या बोला है, some organism so behavioural response to cope with variation in their environment. Some organisms of behavioural response to cope with variation in their environment. अब अगर हम बात करें तो सभी ऑर्गेनिज्म ना तो फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन शो कर सकते, ना मॉर्फोलॉजिकल, ना बायोकेमिकल। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो इन तीनों को अवॉइड करके कौन सा एडेप्टेशन शो करते हैं, बिहेवियरल। देखो क्या है, जैसे बात आ रही है किसकी, desert lizard lack the physiological ability that mammal mammals have to deal with the high temperature of their habitat but manage to keep their body temperature fairly constant by behavioral means. जैसे अगर अपन डेजर्ट लिजार्ड की बात करें तो उसमें फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन यानी फिजियोलॉजिकली अपने टेम्परेचर को मेंटेन करने की प्रोसेस नहीं है जैसे मैमल्स के पास है, तो वो क्या करती है, अपना बिहेवियरल अडेप्टेशन शो करती है। क्या करती है, they bask in the sun And absorb heat when their body temperature drop below the comfort zone. होता क्या है कि जब उनके बॉडी के टेम्परेचर के कंपैरिजन में जब बाहर का टेम्परेचर कम हो जाता है तो ये सन के अंदर या धूप में जाकर क्या करने लगती है, धूप को सोखने लग जाती है, है ना। फिर क्या बोल रहा है, बट मूव इनटू शेड, छांव में कब चली जाती है, जब क्या हो जाता है, the ambient temperature start increasing. जैसे बाहर का टेम्परेचर या सराउंडिंग टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो ये कहाँ चले जाते हैं, छांव में चले जाते हैं, शेडो रीजन में चले जाते हैं। Some species are capable of burrowing into soil to hide and escape from above ground heat. बहुत सारे ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, ग्राउंड में चले जाते हैं। जैसे अपन सुनते हैं कि मोस्ट जितने भी स्नैक्स वगैरह है सारे के सारे क्या करते हैं, बिल, बिल में चले जाते हैं, ठीक है। तो ये अपन ने कुछ अडेप्टेशन देखे हैं, कुछ केमिकल देख, बायोकेमिकल देखे हैं, कुछ फिजियोलॉजिकल, कुछ मॉर्फोलॉजिकल, है ना, और कुछ बिहेवियरल। तो अपने क्वेश्चन पे आते हैं। क्या देखो, अगर अपने क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सबसे पहले बोल रहा है एलेंस रूल। आपको पता है एलेंस रूल क्या बोलता है कि जितने भी पोलर रीजन में प्रेजेंट मैमल्स हैं उनके एक्सटर्नल अपेंडेजेस शॉर्ट होते हैं। फिर फिजियोलॉजिकल है, बिहेवियरल, बायोकेमिकल। एग्जांपल देखो कंगारू रेट। अभी अपन ने पढ़ा कि कंगारू रेट क्या करता है, जब बाहर वाटर अवेलेबल नहीं है डेजर्ट में तो वो अपने बॉडी के अंदर फैट का ऑक्सीडेशन करता है, बाई प्रोडक्ट वाटर को बॉडी में यूटिलाइज करता है और यूरिन को कंसंट्रेट स्टेज के अंदर क्या करता है, रिलीज करता है। तो एक टाइप का क्या है, फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन है। तो कंगारू रेट क्या है, फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन का एग्जाम्पल है। दूसरा क्या बोला है, डेजर्ट लिजार्ड। अभी बात करें कि डेजर्ट लिजार्ड क्या होती है कि जब बाहर का टेम्परेचर कम हो जाता है तो वो सन के अंदर या धूप में चली जाती है, लेकिन जब बाहर का सराउंडिंग टेम्परेचर बॉडी टेम्परेचर से ज्यादा बढ़ने लगता है तो वो छांव में चली जाती है, और ऐसा अपन बोले थे बिहेवियरल अडेप्टेशन। तो ये क्या हो गया, बिहेवियरल अडेप्टेशन। फिर बोल रहा है मेराइन फिश एट डेप्थ। जो मेराइन फिश डेप्थ में प्रेजेंट होती है उनमें स्पेशल टाइप के एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, और उन स्पेशल टाइप के एंजाइम की वजह से जो अडेप्टेशन होता है उसको हम बोलते हैं बायोकेमिकल अडेप्टेशन। तो ये कौन हो गया, बायोकेमिकल अडेप्टेशन। बचा पोलर सील, ये क्या है, मैमल्स है जो पोलर रीजन में मिलता है, यानी उसके एक्सटर्नल अपेंडेजेस क्या होंगे, शॉर्ट होंगे। शॉर्ट होंगे मतलब ये किस को फॉलो कर रहा है, एलेंस रूल को फॉलो कर रहा है। सेम ऐसे यहाँ पे दे रखे हैं सारे। अब देखो क्या होगा, अगर हम बात करें तो फर्स्ट का तो क्या हो जाएगा, फोर्थ, यानी ए का क्या होगा फोर्थ, बी का क्या होगा फर्स्ट, सी का क्या होगा सेकंड, और डी का क्या होगा थर्ड। ये चीजें देखने को मिलेगी, ठीक है। Next, which of the following is not an attribute of population? Not an attribute of population. अगर हम बात करें तो इन इनके अंदर कौन सा ऐसा आपको चार पांच एट्रीब्यूट्स दे रखे हैं, करेक्टर दे रखे हैं जिसमें से population का करेक्टर नहीं है, तो हम क्या करते हैं population के बारे में देखते हैं।
ठीक है, population एट्रीब्यूट्स आपको दे रखी है। तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि कौन सा population एट्रीब्यूट्स नहीं है, तो हम एट्रीब्यूट्स की बात करते हैं। क्या बोला है, in nature we rarely find isolated single individual of any species. अगर अपन इस इन्वायरमेंट में देखें तो कोई भी एक सिंगल इंडिविजुअल आपको देखने को नहीं मिलेगा। आपको क्या मिलेंगे, इंडिविजुअल के ग्रुप मिलेंगे, जिनको हम क्या बोलते हैं, population. Majority of them live in group in well defined geographical area, share a complete share और compete for similar resources, potentially interbreed and thus constitute a population. अगर हम बात करें तो कुछ ऐसे organism एक ही स्पीसीज के ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, अगर अपन ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल की बात करें तो क्या रहते हैं, एक ही कम कॉमन एरिया में प्रेजेंट रहते हैं, वो कॉमन रिसोर्सेज को क्या करते हैं, एक दूसरे से शेयर करते हैं, वो वहाँ पे कंपटीशन करते हैं और एक दूसरे से क्या करते हैं, इंटरब्रीड करते हैं। तो उस कंबाइंड ग्रुप को हम क्या बोल रहे हैं, population. Although the term interbreeding implies sexual reproduction, a group of individuals resulting from even asexual reproduction is also generally considered a population for purpose of ecological study. अगर हम बात करें तो एक population का फॉर्मेशन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के साथ साथ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू भी होता जा रहा है। नेक्स्ट बोल रहा है ऑल कॉर्मोरेंट्स, कुछ आपको population के एग्जांपल्स दे रखे हैं। क्या नंबर वन एग्जांपल है all cormorant in wetland. Wetland के अंदर जो कॉर्मोरेंट्स प्रेजेंट है वो क्या एक population है। Rat in an abandoned dwelling, यानी ऐसे छोड़े हुए घरों में बहुत सारे चूहे हो जाते हैं, तो वो भी क्या एक population का एग्जाम्पल है। Teak wood tree in forest tract, अगर हम बात करें टीक वुड यानी सागवान की बात करें तो वो भी क्या एक population का पार्ट है। Bacteria in culture plate, culture plate के अंदर बैक्टीरिया भी क्या है, एक population है। Lotus plant in a pond, और पॉन्ड के अंदर जो लोटस प्लांट है वो भी क्या है, population. Are some example of population. In earlier chapter you have learned that, uh, all those an individual organism if the one that has to cope with changing environment. पीछे अभी अपने environment change के res-, respect में बात की थी। It is the population level that natural selection operate to evolve the desired trait. Population ecology is therefore an important area of ecology because it link ecology population to genetic and evolution. बिल्कुल सही बात है कि अगर अपन क्या देख रहे हैं, सराउंडिंग इन्वायरमेंट की बात करें तो सराउंडिंग इन्वायरमेंट चेंज होने के साथ साथ organism के जेनेटिक करेक्टर भी क्या होते हैं, चेंज होते हैं। और जेनेटिक करेक्टर चेंज होने के साथ साथ अगर अपन उसको इकोलॉजी में स्टडी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं जो population इकोलॉजी है वो जेनेटिक्स को भी क्या करता है, रिलेट करता है या उसको लिंक करता है। नेक्स्ट बोल रहा है population हैज सर्टेन एट्रीब्यूट्स, एक population के बहुत सारे एट्रीब्यूट या करेक्टर हो सकते हैं that an individual organism does not, जो कि एक organism का ना होकर क्या होते हैं, कंप्लीट population का। क्या बोल रहा है, an individual may have birth और डेथ, एक organism की या तो बर्थ हो सकती है या डेथ हो सकती है, but a population has birth rate और डेथ रेट, जबकि एक population की क्या होती है, बर्थ रेट और death rate.
In a population these rate refer per capita birth rate, death rate respectively. अपन क्या करते हैं कि जो भी बर्थ रेट और डेथ रेट है उन, उसको पर कैपिटा <clears throat> में स्टडी करते हैं, चाहे पर कैपिटा डेथ रेट हो चाहे पर कैपिटा बर्थ रेट हो। पर कैपिटा का मतलब होता है पर पर्सन, यानी हर एक इंडिविजुअल के रेस्पेक्ट में। क्या बोल रहा है, the rate hence expressed in change in number, increase और decrease with respect to member of population. Birth rate और डेथ रेट किसके, कि जो population के जो मेंबर है उसके रेस्पेक्ट में क्या इंक्रीमेंट हो रहा है, क्या डिक्रीमेंट हो रहा है, कितने इंक्रीज हो रहे हैं, कितने डिक्रीज हो रहे हैं, वही रेट क्या है, बर्थ रेट और डेथ रेट। क्या बोल रहा है, if a pond there are 20 lotus plant last year, through reproduction 8 new plant are added, talking the current population 28, we calculate the birth rate as 8 divided by 20 यानी 0.4। यानी डेथ रेट निकालनी हो या बर्थ रेट निकालनी हो तो आपको क्या करना है, डेल्टा एन यानी population में चेंज कितना आया, कितने टाइम में चेंज आ रहा है और इनिशियल population क्या है, तो ये फॉर्मूला लगाना अपने को। बर्थ रेट का क्या है, delta N upon N delta T. यहाँ पे population पहले कितनी थी, 20 थी, बाद में 8 और ऐड हो गए तो कितने हो गए, 28 हो गए। तो यानी स्टार्टिंग में population कितनी, 8, 8 कितने, अ, मतलब कितने चेंज आया, 8 का चेंज आया, और स्टार्टिंग में population कितनी थी, 20, कितने टाइम में चेंज आया, 1 ईयर में, तो ये क्या हो गया, 0.4 इसकी बर्थ रेट आ गई। तो क्या बोला, 0.4 ऑफस्प्रिंग पर लोटस पर ईयर, ठीक है। नेक्स्ट बोला, if 4 individual in a laboratory population of 40 fruit flies died during specified time interval, अगर 40 में से 4 फ्रूट फ्लाई क्या होगी, डेथ होगी एक पर्टिकुलर टाइम में, टाइम इंटरवल से वीक, एक वीक की बात कर लेते हैं अपन। The death rate is the population during that period is 4 divide by 40, यानी डेथ रेट बर्थ रेट हो चाहे डेथ रेट हो, दोनों के लिए फॉर्मूला यही लगेगा। तो क्या चेंज कितना आ रहा है, 4 का। इनिशियल population कितनी है अपने पास, 40, कितने वीक में, 1 वीक में, तो चेंज कितना आ गया यहाँ पर, 0.1 का चेंज आ गया। तो ये आ गया अपने पास 0.1 का चेंज, तो ये 0.1 का चेंज क्या है, डेथ रेट है। इंडिविजुअल पर, क्या बोला, इंडिविजुअल पर फ्रूट फ्लाई पर वीक। नेक्स्ट बोल रहा है, यानी अगर अपन बात करें यहाँ पे तो दो एट्रीब्यूट्स हो गए, ध्यान रखना, एक बर्थ रेट हो गया, दूसरा डेथ रेट हो गया। फिर बोल रहा है अनदर एट्रीब्यूट्स, क्या है another attribute, characteristic of a population is sex ratio. यानी अब तक अपने पास कितने एट्रीब्यूट्स आ गए, 3, बर्थ रेट, डेथ रेट और थर्ड कौन सा आ गया, सेक्स रेशियो। सेक्स रेशियो क्या है, an individual is either male और फीमेल, एक इंडिविजुअल या तो मेल हो सकता है या फीमेल हो सकता है, but a population has sex ratio. For example 60% of the population are female and 40% मेल्स। अगर अपन बात करें कोई मान लो फॉर एग्जांपल थाउजेंड की एक population है जिसमें फोर हंड्रेड मेल है और सिक्स हंड्रेड फीमेल है, तो सिक्सटी परसेंट कौन होगी, फीमेल होगी, फोर्टी परसेंट क्या होगी, मेल होगी, वही क्या है सेक्स रेशियो। तो अभी तक तीन एट्रीब्यूट्स हैं। नेक्स्ट बोल रहा है population at any given time is composed of individual of different age. इसको अपन बाद में बात करते हैं, पहले अपन वही देखते हैं, ठीक है। क्या बोला है, which of the following is not an attribute of population. अगर अपन population की बात करें तो population का एट्रीब्यूट कौन सा नहीं है। देखो सबसे पहले बोल रहा है नेटिलिटी। नेटिलिटी यानी किसकी बात कर रहा है, बर्थ रेट। तो आपको पता है कि बर्थ रेट क्या एक एट्रीब्यूट्स है population का। दूसरा बोल रहा है मोर्टेलिटी। मोर्टेलिटी यानी किसकी बात कर रहा है, डेथ रेट, और जो कि डेथ रेट भी क्या है, एक एट्रीब्यूट्स है। तो यानी बर्थ रेट भी एट्रीब्यूट है, डेथ रेट भी क्या है, एट्रीब्यूट है। थर्ड फोर्थ क्या बोल रहा है, सेक्स रेशियो, जो अभी अपन ने पढ़ा था कि अगर थाउजेंड population है उसमें फोर हंड्रेड मेल है और सिक्स हंड्रेड फीमेल है तो फोर्टी सिक्सटी रेशियो हो गया। तो क्या सेक्स रेशियो भी एट्रीब्यूट था? था। अब बोल रहा है स्पीसीज इंटरेक्शन। देखो population, population एक ही स्पीसीज के इंडिविजुअल के बीच का इंटरेक्शन है, जबकि ये क्या बोल रहा है स्पीसीज इंटरेक्शन, यानी बहुत सारी स्पीसीज के बीच का इंटरेक्शन, वो population नहीं है, वो क्या बन जाती है, कम्युनिटी बन जाती है। तो ये वाला जो है वो इसका एट्रीब्यूट नहीं है, यानी थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट बोल रहा है in the exponential growth equation N T is equal to N zero E R T, E represent. अपन क्या करते हैं, पूरी कंप्लीट population की स्टडी करते हैं। देखो यहां से भी क्वेश्चन पूछा गया है, इन पिरामिड से भी। क्या बोल रहा है, a population at any given time is composed of individual of different age. सही बात है, अगर हम एक population की बात करें तो जरूरी नहीं है कि उस population में सारे के सारे इंडिविजुअल सेम एज के हो। आपको उस, उसमें वन ईयर का भी कोई इंडिविजुअल मिलेगा जिसकी एज वन ईयर है, आपको वहां पे फोर्टी ईयर का इंडिविजुअल भी मिलेगा, मतलब सबकी एज क्या करती है, वेरी करती है। If the age distribution percentage individual of given age और age group is plotted for the population, the resulting structure is called an age pyramid. और हम उन एज ग्रुप को एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करें या ग्राफ की फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो उसको हम क्या बोलते हैं, एज पिरामिड। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, फॉर ह्यूमन population. अगर हम ह्यूमन population की बात करें तो the age pyramid generally show age distribution of male and female in combined. देखो जितने भी एज का, एज का जो ग्रुप बना रहे हैं हम, वो मेल और फीमेल के कंबाइंड होंगे, ठीक है। क्या क्या बना रहे हैं, combined diagram. The shape of pyramid reflect growth status population, whether it is growing, क्या हो सकता है, ग्रोविंग हो सकता है, स्टेबल हो सकता है और डिक्लाइन हो सकता है। देखो यहाँ पे बात आ रही है कि ये प्री रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल है, ये वाले रिप्रोडक्टिव है, ये वाले पोस्ट रिप्रोडक्टिव है, यानी जो येलो लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है वो तो कौन है, प्री रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल। जो ब्लू लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है ये कौन से हो गए, <coughs> रिप्रोडक्टिव और ऊपर पिंक वाले कौन से हो गए, पोस्ट रिप्रोडक्टिव। जो ये जो लेंथ है, ये लेंथ रिप्रेजेंट कर रहा है कि उस एज ग्रुप के अंदर इंडिविजुअल के नंबर। तो जब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो प्री रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल के नंबर ज्यादा, रिप्रोडक्टिव के उससे कम और पोस्ट रिप्रोडक्टिव के और कम हो रहे हैं। अब सोचो अगर ये इंडिविजुअल प्री रिप्रोडक्टिव वाले इन फ्यूचर जब किस में एंटर करेंगे, रिप्रोडक्टिव स्टेज में जब एंटर करेंगे, तो ये population इंक्रीज होनी चाहिए, डिक्रीज होनी चाहिए? इंक्रीज होगी, क्योंकि जैसे ही प्री रिप्रोडक्टिव वाले बहुत सारे इंडिविजुअल जब रिप्रोडक्टिव में एंटर करेंगे तो रिप्रोडक्शन करेंगे, और रिप्रोडक्शन करेंगे तो population क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्सपेंडिंग या ग्रोइंग population. यहाँ पे बोला आपने कि जो प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव है इंडिविजुअल ऑलमोस्ट सेम नंबर में है, ऑलमोस्ट सेम नंबर में, यानी जितने रिप्रोडक्टिव है ऑलमोस्ट उतने कौन है, प्री रिप्रोडक्टिव। यानी इन फ्यूचर इस population पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये हमेशा क्या रहने वाली है, स्टेबल रहने वाली है। नेक्स्ट बोल रहा है कि प्री रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल के नंबर कम, रिप्रोडक्टिव के ज्यादा और पोस्ट वाले और कम। देखो पोस्ट का यहाँ पे ज्यादा कोई रोल नहीं है, मेन आपको ध्यान रखना है रिप्रोडक्टिव और प्री रिप्रोडक्टिव। अब सोचिए कि आज रिप्रोडक्टिव स्टेज में इतने इंडिविजुअल है जिसकी वजह से population मान लो एक्स है, लेकिन क्या इन फ्यूचर ये इंडिविजुअल कौन से जो प्री रिप्रोडक्टिव वाले हैं वो रिप्रोडक्टिव में एंटर करेंगे तो इनके तो नंबर बहुत कम है, यानी population ग्रोथ नहीं होगी, population धीरे धीरे क्या होगी, डिक्लाइन होगी। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, डिक्लाइन population को। नेक्स्ट बोला the size of population tell us lot about its status in in the habitat, whatever ecological process we wish to investigate in a population, be it the outcome of competition with another species, the impact of a predator or the effect of pesticide application, we always evaluate them in term of any changes in the size of population. देखो अगर हम बात करें एक population के साइज की, तो population के साइज हमेशा स्टैटिक नहीं रहती, यानी स्टेबल, यानी उसके नंबर फिक्स नहीं रहते, हमेशा क्या होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। रीजन कि एक population दूसरी population के साथ क्या करती है, इंटरेक्शन करती है। जब एक population दूसरी population के साथ इंटरेक्शन करती है तो उसमें कंपटीशन भी होता है, और जब कंपटीशन होता है तो दोनों स्पीसीज को लॉस होता है। तो उस कंडीशन में population का साइज इंक्रीज होने की बजाय क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। कई बार क्या होता है, पैथोजन का अफेक्ट बहुत ज़्यादा होता है और उसकी वजह से भी population क्या होती है, डिक्लाइन हो जाती है। कई बार हम देखते हैं कि प्रीडेटर क्या हो जाते हैं, डोमिनेंट हो जाते हैं, तो प्रे population की, प्रे population के जो इंडिविजुअल है उनके नंबर क्या होने लगते हैं, कम होने लगते हैं। तो वही चीज़ बता रहा है कि population साइज स्टेबल नहीं होती, किस किस पे डिपेंड कर सकती है, कंपटीशन पे डिपेंड कर सकती है, उस एरिया में फूड के रिसोर्सेज पे डिपेंड कर सकती है, वहाँ पे प्रीडेटर का प्रेशर देखा जा सकता है और पैथोजन को भी आप इंक्लूड कर सकते हो।
फिर बोल रहा है द साइज इन नेचर, हाँ क्या बोल रहा है, predatory pesticide, we always evaluate them in term of any change in the population size. The size in nature could be as low less than 10 Siberian crane Bharatpur wetland in any year. यानी एक population का साइज कम से कम 10 से कम हो सकता है, जैसे वेटलैंड में यानी भरतपुर के वेटलैंड में आपको साइबेरियन क्रेन किसी वर्ष आपको देखने को मिल सकते हैं। यानी कम से कम कितने हो सकते हैं कि स्पीसीज के, यानी एक population इंडिविजुअल 10 से भी कम हो सकते हैं एक पर्टिकुलर एरिया में, और इनटू मिलियन, और मिलियन में भी हो सकते हैं अगर हम पॉन्ड के अंदर किसकी बात कर रहे हैं, क्लेमाइडोमोनास इन पॉन्ड। ठीक है, फिर बोल रहा है population size more technically called population density. जो population का साइज है उसी को हम क्या बोल सकते हैं टेक्निकली, population डेंसिटी। <coughs> और इसको हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप इसको किससे रिप्रेजेंट करोगे, एन से। फिर बोल रहा है need not necessary be measured in number only. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि ये जरूरी नहीं है कि population को हमेशा किस फॉर्म में मेजर करो, नंबर की फॉर्म में मेजर करो। कैसे? Although total number is generally the most appropriate measurement of population density, it is in some cases either meaningless और डिफिकल्ट टू डिटरमाइन। सही बात है कि आप नंबर की फॉर्म करोगे तो वो बेस्ट मेजरमेंट है, लेकिन कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे नंबर की फॉर्म में, अ, population डेंसिटी निकालना क्या है, एक मीनिंगफुल बात नहीं है। कैसे? जैसे देखो क्या बोल रहा है, in an area if there are 200 parthenium plant but only a single huge banyan tree with large canopy. आपने क्या बोला कि एक एरिया के अंदर एक बेनियन ट्री है और वहां पर 200 पार्थेनियम प्लांट है, तो अगर नंबर के बेसिस पे देखें तो पार्थेनियम प्लांट 200 है, जबकि बेनियन ट्री क्या है, सिंगल है। तो population डेंसिटी या population का साइज ज्यादा किसका होगा, पार्थेनियम का। लेकिन यहाँ पे रोल किसका ज्यादा है कम्युनिटी में, उसके बारे में बात करते हैं। क्या बोल रहा है, stating that the population density of banyan is low relative to the parthenium amount to understanding the enormous role of the banyan tree that in the community. यानी यहाँ पर देखा जाए तो बेनियन ट्री के नंबर कम है किसके कंपैरिजन में, पार्थेनियम के कंपैरिजन में, लेकिन कम्युनिटी के अंदर जो रोल है सबसे ज्यादा वो किसका है, बेनियन ट्री का है। In such cases the percent cover और biomass again not in such cases the percentage cover और biomass is a more meaningful measurement of the population size. तो ऐसे केसेस में हम क्या करते हैं, या तो परसेंटेज कवर को मानते हैं या बायोमास को मान के हम क्या करते हैं, population डेंसिटी निकालते हैं। यानी सिंपल बात कहने की क्या है कि population डेंसिटी आपको निकालनी है तो population डेंसिटी के लिए हमेशा नंबर जरूरी नहीं है, आप बायोमास और परसेंटेज कवर के बेसिस पे भी क्या कर सकते हो, population डेंसिटी निकाल सकते हैं। फिर बोल रहा है टोटल नंबर, Is again not an easily adaptable measurement. If the population is huge and counting is impossible or very time consuming, if you have a dense laboratory culture, bacteria is petri dish, what is the best measurement of measurement measure to report its density? यानी हर बार आप Population को काउंट नहीं कर सकते। जैसे एक पेट्री डिस्क प्लेट के अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया है तो आप उसको काउंट नहीं कर सकते, ये मेजरमेंट इजीली नहीं हो सकता। तो क्या होता है, sometime for certain ecological investigation there is no need to know absolute population density. तो कुछ ऐसे केसेस के अंदर एब्सोल्यूट population डेंसिटी जानना हमें जरूरी नहीं होता, हम क्या कर लेते हैं, रिलेटिव डेंसिटी जान लेते हैं। तो क्या बोल रहा है, relative density serve the purpose equally well, यानी रिलेटिव डेंसिटी क्या है, परसेंटेज कवर वगैरह अगर अपन मान के कर सकते हैं, भाई कितना रोल है उस कम्युनिटी के अंदर। For instance the number of fish catch per trap is good enough measure of its total density in a lake. जैसे एक फिश की अगर आप क्या काउंटिंग करनी है तो आप क्या करो, रिलेटिव डेंसिटी के बेसिस पे कर सकते हो। नेक्स्ट बोल रहा है we are mostly obliged to estimate population size indirectly. हम population साइज को इनडायरेक्टली भी क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं विदाउट एक्चुअल काउंटिंग देम और सीइंग देम। ना तो उनको हमें काउंट करना है, एक्चुअली देखना है, ना बिना देखे आपको क्या करना है, इनडायरेक्ट population काउंट करनी है। कैसे, द टाइगर सेंसस, जब टाइगर की सेंसस यानी जो गणना होती है तो tiger census is our national park and tiger reserve is often based on pug mark and faecal pellets. तो टाइगर की जो population काउंट की जाती है इनडायरेक्टली वो किसके थ्रू की जाती है, या तो उनके पग मार्क को काउंट किया जाता है या उनके फीकल पिलेट्स को काउंट करके करते हैं। नेक्स्ट बात आती है population ग्रोथ, यानी अगर हम population ग्रोथ की बात करें तो population ग्रोथ यानी कहने का मतलब है ग्रोथ पॉजिटिव भी हो सकती है, ग्रोथ नेगेटिव भी हो सकती है, यानी population का साइज इंक्रीज भी हो सकता है, population का साइज डिक्रीज भी हो सकता है। ऐसे कौन-कौन से जो फैक्टर है जो population को एक स्टेटिक ना रहने देते हैं, मतलब कभी चेंज कर देते हैं, कभी बढ़ा देते हैं, कभी कम कर देते हैं, उनके बारे में बात करनी है। क्या बोला, the size of a population, अगर अपन बात करें किसकी, the size of a population for any species is not a static parameter, यानी population का साइज है वो एक स्टैटिक पैरामीटर नहीं है, कंटिन्यूअस क्या होता रहता है, change. It keep changing in time, time के साथ क्या होगा, change, depending on various factor including, किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, फूड की अवेलेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है population का साइज, प्रीडेशन प्रेशर, वहां पर प्रीडेशन यानी प्रीडेटर का कितना प्रेशर है, एडवर्स वेदर, वहां का इन्वायरमेंट कैसा है, फेवरेबल या unfavourable. In fact, it is these change in population density that give us some ideas what is happening to the population, whether it is flourishing or decline. इसी के बेसिस पे हम क्या देखते हैं कि population flourishing या बढ़ रही है या डिक्रीज हो रही है, whatever.
Might be ultimate reason. The density of population is given habitat during a given period fluctuate due to changing four basic process. एक आपको मेन फैक्टर तो आपको पता चल गया, फूड की अवेलेबिलिटी हो गया, प्रेडेशन प्रेशर हो गया, एडवर्स वेदर हो गया, लेकिन कौन से प्रोसेस के थ्रू population क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है, तो उसके बारे में बात कर सकते हैं। क्या बोल रहा है, प्रोसेस टू ऑफ विच, इनमें से दो कौन कौन, natality and emigration contribute to increase in population density and two कौन सी, mortality and emigration to decrease. यहाँ पे टोटल बेसिक कितनी प्रोसेस है, फोर प्रोसेस है। एक है नेटिलिटी, दूसरी मोर्टेलिटी, तीसरा इमाइग्रेशन और चौथा है ईमाइग्रेशन। अगर हम नेटिलिटी और इमाइग्रेशन की बात करें तो population की साइज बढ़ाएगा, जबकि हम मोर्टेलिटी और ईमाइग्रेशन की बात करें तो population का साइज क्या होगा, कम होगा। क्या बोल रहा है, natality refer to the number of birth during a given period in the population that are added to initial density. देखो नेटिलिटी क्या है, नेटिलिटी है कि एक population में जो बच-, जो कोई भी बेबी ऐड हो रहे हैं बर्थ के थ्रू, वही कौन है, नेटिलिटी। मोर्टेलिटी क्या होगा, वहां से इंडिविजुअल का हट जाना, किसके थ्रू, डेथ के थ्रू। तो in the number of death in a population during given period, एक पर्टिकुलर पीरियड में जितनी भी डेथ है वो क्या है, मोर्टेलिटी है। Immigration is the number of individual of same species, same species के individual that have come into a habit, into the habitat, जो बाहर से हैबिटेट, किसी हैबिटेट के अंदर आ रहे हैं, from elsewhere during time period under consideration, जो एक पर्टिकुलर टाइम में, यानी कहने का मतलब सेम स्पीसीज के इंडिविजुअल किसी दूसरे हैबिटेट को छोड़कर इस हैबिटेट में आ रहे हैं, तो उसको हम क्या बोल रहे हैं, इमाइग्रेशन। ई माइग्रेशन क्या है, is the number of individual of population who left the habitat and gone elsewhere during the time period under consideration. E migration, e migration जैसे मान लो कोई इंडिविजुअल है, यहाँ से कोई दूसरे हैबिटेट में चला गया, यानी इस हैबिटेट को छोड़कर कहीं दूसरी जगह चला गया, तो वो क्या है, क्या <coughs> ई माइग्रेशन है। तो यहाँ पे देखो नेटिलिटी क्या कर रहा है, population को बढ़ा रहा है, मोर्टेलिटी क्या कर रहा है, population को डिक्लाइन कर रहा है, ई इमाइग्रेशन क्या कर रहा है, population को इंक्रीज कर रहा है, जबकि ई माइग्रेशन क्या कर रहा है, population को डिक्लाइन कर रहा है। देखो यहाँ पे आपको दे रखा है कि population डेंसिटी है, मान लो पहले ये population डेंसिटी है, तो क्या नेटिलिटी या हम बोल सकते हैं बर्थ, नेटिलिटी और बर्थ की वजह से यहाँ पे population का साइज क्या होगा, बढ़ेगा। बढ़ेगा तो यहाँ पे सिंबल क्या दे दिया, प्लस, यानी ये population को क्या कर रहा है, इंक्रीज। यहाँ पे मोर्टेलिटी यानी डेथ, क्या डेथ होने की वजह से इसकी population डेंसिटी बढ़ेगी या कम होगी, तो हम क्या बोलेंगे, ये कम होगी, कम होगी यानी यहाँ से इंडिविजुअल क्या होंगे, नेगेटिव होंगे, माइनस होंगे, तो माइनस कर दिया। आपने बोला इमाइग्रेशन है, यानी सेम स्पीसीज के इंडिविजुअल कहीं और जगह से इस हैबिटेट में आ रहे हैं, तो यहाँ पर population का साइज बढ़ाने वाले हैं, बढ़ाने वाले हैं, तो किससे, प्लस से रिप्रेजेंट कर दिया। तो आपको इसमें ध्यान देना है कि ये एरो किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, कि यहाँ पे population डेंसिटी इंक्रीज हो रही है। ये एरो क्या कर रहा है, population डेंसिटी डिक्रीज कर रहा है। यहाँ पे बोल रहा है इम ई माइग्रेशन। ई माइग्रेशन मतलब इस population डेंसिटी या यहाँ से population के इंडिविजुअल कहीं और चले गए, और चले गए, तो मतलब यहाँ की population डेंसिटी क्या होगी, कम। अब बात आ रही है कि population को आपने जीरो टाइम पे क्या बोला था, एन बोला था, तो आगे क्या बोल रहा है, so if N is the population density at time T, यानी टी टाइम पर जो population डेंसिटी थी वो क्या थी, एन थी, then its density at T plus one is, अगर हम टी प्लस वन की बात करें, किसकी बात कर रहे हैं, अगर हम टी प्लस वन टाइम की बात करें तो क्या हो जाएगा, नॉर्मल population एन टी थी प्लस बर्थ और इमाइग्रेशन की वजह से ऐड हुए, डेथ और इमाइग्रेशन की वजह से क्या हुए, माइनस हुए, तो इन दोनों का जो अंतर आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है, उसको इसके साथ ऐड करेंगे तो क्या होगा, टी प्लस वन टाइम के बाद अपने को population फाइंड आउट हो जाएगी। नेक्स्ट बोल रहे हैं you can see from the above equation that population density will increase if the number of birth plus number of immigration. Population increase कब होगी, जब इसके नंबर किससे ज्यादा होंगे, तो क्या बोल रहा है, you, you can see from above equation that population density will increase if the number of birth plus number of immigration यानी B plus I is more than the number of death plus the number of emigration. अगर बर्थ और इमाइग्रेशन का नंबर डेथ और इमाइग्रेशन से ज्यादा होगी तो population हमेशा क्या होगी, इंक्रीज होगी। नेक्स्ट बोल रहा है अदरवाइज इट विल डिक्रीज, वरना ये क्या हो जाएगी, डिक्रीज। फिर बोल रहा है under normal condition birth and death are the most important factor. जब कंडीशन नॉर्मल हो यानी कोई हैबिटेट नॉर्मल हो तो वहां पर बर्थ और डेथ क्या है, एक मोस्ट अपन बोल सकते हैं कि प्रोसेस है किसकी, population चेंज की। तो under normal condition birth and death are most important factor influencing population density. The other two factor assuming importance only under specific, specific या special condition. For instance if a new habitat is just being colonized, immigration may contribute more significantly to population growth than birth rate. यानी क्या बोल रहा है कि जैसे नॉर्मल हैबिटाट, उस नॉर्मल हैबिटाट में ना तो ज़्यादा ई माइग्रेशन हो रहा ना इमाइग्रेशन हो रहा, तो वहाँ पर बर्थ रेट और डेथ रेट क्या करती है, population साइज को फ्लक्चुएट करती है। लेकिन एक कॉलोनी जस्ट नई बनी है और उस नई कॉलोनी के अंदर ज़्यादा स्पीसीज या स्पीसीज के इंडिविजुअल कम है, तो वहाँ पर बर्थ के कंपैरिजन में यानी बर्थ रेट के कंपैरिजन में इमाइग्रेशन क्या करता है, उस population साइज को ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है।
ठीक है, नेक्स्ट आ रहा है ग्रोथ मॉडल। ग्रोथ मॉडल की बात करें तो दो टाइप की ग्रोथ मॉडल है, एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, दूसरी है लॉजिस्टिक ग्रोथ। उनके बारे में अपन देखते हैं क्या क्या डिफरेंस है दोनों में। तो सबसे पहले अपन देखते हैं ग्रोथ मॉडल के बारे में। तो है क्या, ये बोल रहा है does the growth of a population with time show any specific and predictable pattern, कि अगर अपन टाइम के साथ देखें तो क्या population की जो साइज में इंक्रीज या डिक्रीज हो रहा है उसको अपन प्रेडिक्ट कर सकते हैं क्या? तो कर सकते हैं। कैसे?
नेक्स्ट बोला we have been concerned about unbridled human population growth and problems created by its it in our country, and it is therefore natural for us to be curious if different animal population in nature behave the same way or so some restraint on growth. यानी कहने का मतलब है कि जैसे अगर अपन अपनी कंट्री की बात करें तो ह्यूमन की population देखो कैसे ड्रास्टिकली इंक्रीज हो रही है, और अगर हम बात करें कि ऐसे ही एनिमल के population अगर ऐसे इंक्रीज होने लग जाए या उसके ऊपर किसी टाइप का रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया जाए तो सिचुएशन क्या से क्या हो सकती है, ठीक है। उसके बाद में अपन क्या बात करते हैं, पर have we have we can learn a lesson और to form nature on how to control population growth. अपन दो मॉडल पढ़ेंगे कि population ग्रोथ को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं या कंट्रोल हो सकती है नहीं हो सकती, क्या-क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जो population की ग्रोथ को कंट्रोल करते हैं। सबसे पहले आ रहा है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। एक्सपोनेंशियल का मतलब होता है जिसके ऊपर किसी टाइप का रेस्ट्रिक्शन ना हो, यानी वो जस्ट डबल होते जाए population, जैसे 1 से 2, 2 2 4, 4 से 8, 8 से 16, मतलब इस टाइप से अगर डबल हो रही है तो हम उसको क्या बोलेंगे, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। क्या बोला है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ को हम ज्योमेट्रिकल ग्रोथ भी बोल सकते हैं। चलो बात करते हैं एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की। क्या बोला एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, रिसोर्सेज। रिसोर्सेज यहाँ पे किस किस को इंक्लूड किया गया, फूड एंड स्पेस। जब रिसोर्सेज क्या हो, अनलिमिटेड हो, तो क्या बोल रहा है, रिसोर्सेज यानी food space availability is obviously essentially for unimpeded growth of a population. सबसे जरूरी है किसी population की ग्रोथ होने के लिए रिसोर्सेज होना। रिसोर्सेज में क्या होना, स्पेस होना और फूड होना सबसे जरूरी है अगर कोई population ग्रोथ कर रही है तो। नेक्स्ट बोल रहा है ideally when resources in the habitat are unlimited, अगर किसी, अ, हैबिटेट के अंदर क्या है, रिसोर्सेज अनलिमिटेड है, each species has the ability to realise fully its innate potential to grow in number. यानी अगर हम बात करें कि नेचर के अंदर या किसी हैबिटेट के अंदर रिसोर्सेज अनलिमिटेड है, यानी फूड की अवेलेबिलिटी भी अनलिमिटेड है, स्पेस भी क्या है, अनलिमिटेड है, तो कोई भी स्पीसीज हो वो अपने इनेट पोटेंशियल के साथ क्या करती है, रिप्रोडक्शन करती है और population को क्या करती है, इंक्रीज करती है। क्या बोल रहा है, as Darwin observed while developing his theory of natural selection. जो किसने बोला था, डार्विन ने। यानी डार्विन ने बोला कि अगर कोई भी हैबिटाट के अंदर आप रिसोर्सेज अनलिमिटेड कर देते हो तो वहां पर प्रेजेंट कोई भी स्पीसीज हो सारे के सारे अपने इनेट पोटेंशियल के साथ क्या करती है, रिप्रोडक्शन करती है, यानी अपनी जन्मजात क्षमता के साथ। ठीक है, नेक्स्ट बोल रहा है then the population grow in an exponential और ज्योमेट्रिकल फैशन, और उस कंडीशन में कोई भी population होगी वो कौन सी ग्रोथ करेगी, ज्योमेट्रिकल। नेक्स्ट बोल रहा है If in a population of size, अगर एक population का साइज क्या है, एन है, population का साइज क्या दे रखा है आपको, N, the birth rate, birth rate की बात कर रहा है, नॉट बर्थ की, तो birth rate not total number but per capita birth rate, यानी पर कैपिटा बर्थ रेट की बात कर रहा है, आर रिप्रेजेंटेड एज बी, यानी आपने बर्थ रेट को किससे रिप्रेजेंट कर दिया, बी से। डेथ रेट अगेन क्या होगी, पर कैपिटा डेथ रेट, जिसको आप किससे रिप्रेजेंट कर रहे हो, स्मॉल डी से, यानी आपने टोटल population को एन से रिप्रेजेंट करा, बर्थ रेट को बी से और डेथ रेट को डी से। क्या बोल रहे हैं, then the increase और decrease in N during a unit time period called T, और जो चेंज आएगा उसको हम क्या बोलते हैं, D N upon D T will be, तो इक्वेशन क्या बनने वाली है, D N upon D T is, is equal to B minus D multiply N, यानी birth minus birth rate minus death rate करके आप जो इनिशियल population साइज उससे क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। लेट बी माइनस डी को क्या बोलते हैं हम, आर, आर को हम बायोटिक पोटेंशियल भी बोलते हैं, है ना। तो बी माइनस डी को क्या बोल दिया, आर, तो इक्वेशन क्या बन जाएगी, D N upon D T is equal to R N. देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, आर किसको बोला गया है, there the R in this equation is called intrinsic rate of natural increase, या हम इसको बायोटिक पोटेंशियल भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, intrinsic rate of natural increase, and is a very important parameter chosen for assessing impact of any biotic and abiotic factor on population growth. जो क्या करता है, सबसे ज्यादा अफेक्ट होता है किसकी वजह से, किसी एरिया के अंदर बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर से, जिससे population क्या हो, उसकी जो ग्रोथ है उसके ऊपर अफेक्ट पड़े। नेक्स्ट बोल रहा है to give you some idea about the magnitude of R value. अब आर वैल्यू की बात करते हैं कि कौन से population के लिए आर वैल्यू क्या है। फॉर द नॉर्वे रेट, सबसे पहले अगर अपन नॉर्वे रेट की बात करें तो वहां पर आर की वैल्यू क्या है, 0.015, ठीक है। एंड फॉर द फ्लोर बीटल, अगर फ्लोर बीटल की बात करें तो ये वैल्यू क्या हो जाती है, 0.12, यानी आर की वैल्यू यानी बायोटिक पोटेंशियल बॉडी साइज पे भी डिपेंड करता है कि अगर किसी organism का बॉडी साइज छोटा है तो उसके लिए आर वैल्यू ज़्यादा होगी, अगर किसी organism का बॉडी साइज बड़ा है तो उसके लिए आर वैल्यू क्या होगी, कम होगी। जैसे नॉर्वे रेट के लिए क्या है, 0.015 है, जबकि फ्लोर बीटल का साइज क्या होता है, छोटा, तो उसके लिए क्या होगी, 0.12, यानी स्मॉल organism के लिए आर वैल्यू ज़्यादा। इन 1981 की बात करें, the R value for human population in India was 0.0205। अगर अपन ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन के लिए आर वैल्यू क्या थी 1981 में, 0.2 से सॉरी zero point zero two zero five थी, है ना। अब आपको बोल रखा है कि आज की करंट की जो आर वैल्यू है वो आप फाइंड आउट करें। तो आप क्या करो, बर्थ रेट ले, डेथ रेट ले, birth rate minus death rate, R value आपके सामने होगी, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है the above equation describe the exponential और geometrical growth pattern of a population. आपको इस फिगर में दे रखा है। देखो एक साइड अपन बात कर रहे हैं population डेंसिटी की, दूसरी साइड अपन बात कर रहे हैं टाइम की। जब population डेंसिटी और टाइम की बात करें तो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ क्या हो रही है, इस टाइप से हो रही है, यानी <clears throat> कैसा कर्व बन रहा है आपके यहाँ पे, जे शेप। तो जे शेप कर्व देखने को मिलता है किसके अंदर, एक्सपोनेंशियली। और इक्वेशन क्या है, D N upon D T is equal to R N. तो क्या बोल रहा है यहाँ पे देखो, population में and result in J shape curve. कैसा कर्व मिलेगा आपको, जे शेप। फिर बोल रहा है when we plot N in relation to time, if you are familiar with basic calculation you can describe integral form of exponential growth equation. आप इसका इंटीग्रल फॉर्म भी ले सकते हो और इंटीग्रल फॉर्म को क्या बोलते हैं हम, N T is equal to N zero E R T. देखो यहाँ पे एन टी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, population density after T time, यानी फाइनल population का जो साइज होगा टी टाइम के बाद वो तो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एन टी। एन जीरो यानी इनिशियल साइज, यानी जीरो टाइम पे जो population का साइज था वो कौन हो गया, एन जीरो। फिर बात आती है आर क्या है, आर आपको पता है कि intrinsic rate of natural increase है। यहां पर देखो ई आया है, ई क्या है, E the base, the base of natural logarithm. E क्या है, बेस ऑफ नेचुरल लॉगरिथम, जिसकी वैल्यू क्या है 2.71828। और यही क्वेश्चन यहां से पूछा गया था। अभी अपन क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो क्या बोल रहा है, in the exponential growth equation N T is equal to N zero E की पावर आर टी, जहां ई रिप्रेजेंट करता है, ई रिप्रेजेंट किसको करता है, the base of geometric logarithm, नहीं। क्या the base of number logarithm, बिल्कुल नहीं। नेक्स्ट बोल रहा है the base of exponential logarithm, नहीं, ऐसा कोई बात नहीं की थी अपन ने। The base of natural logarithm, और जिसकी वैल्यू आपने क्या बोली थी 2.718। तो क्या है ये, the base of natural logarithm, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है NEET 2021 के अंदर। ओके नेक्स्ट, अब अपन बात करते हैं कंप्लीट। तो ये यहां से क्या पूछ लिया गया, ई पूछ लिया गया, जिसको हम बेस ऑफ नेचुरल लॉगरिथम बोलते हैं। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि ई क्या है। नेक्स्ट बोल रहा है हम्म, any species growing exponentially under Unlimited resources condition can reach enormous population density in a short time. सही बात है, जब क्या हो फूड के रिसोर्सेज अनलिमिटेड हो, स्पेस अनलिमिटेड हो, तो एक पॉपुलेशन कम टाइम में बहुत बड़ी साइज तक क्या हो सकती है, पहुँच सकती है। किसके थ्रू? एक्सपोनेंशियली ग्रोथ के थ्रू। फिर बोल रहा है Darwin showed how even a slow growing animal like elephant could reach enormous number in the absence of checks. अगर एलिफेंट के ऊपर भी चेक्स या रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया जाए तो एक एलिफेंट भी क्या कर सकती है, बहुत ज़्यादा नंबर बढ़ा सकती है, है ना। फिर बोल रहा है the following in anecdote popularly narrated to demonstrate dramatically how fast a huge population could build up when growing exponentially. इसके लिए एक अच्छा किस्सा आपको दिया गया है यहाँ पे ncert में कि एक राजा और एक मंत्री की एक कहानी दे रखी है कि यहाँ पर <clears throat> इसके बेसिस पे, एक चेकर बोर्ड के बेसिस पे, तो ये आप देख लेना, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है इसका। नेक्स्ट अपन बात करते हैं लॉजिस्टिक ग्रोथ की। लॉजिस्टिक ग्रोथ की बात करें तो लॉजिस्टिक ग्रोथ में कभी भी फूड के रिसोर्सेज या स्पेस अनलिमिटेड नहीं होंगे, हमेशा वहाँ पर क्या होंगे, लिमिटेड रिसोर्सेज होंगे। और आपको भी पता है कि आइडियली फॉर्म में ऐसा नेचर में होता नहीं है कि फूड के रिसोर्सेज अनलिमिटेड हो या स्पेस क्या हो, अनलिमिटेड हो। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं इसकी लॉजिस्टिक ग्रोथ में क्या-क्या बोल रहा है। ये बोल रहा है no population of any species in nature has at its disposal unlimited resources to permit exponential growth. बिल्कुल सही बात है, इस नेचर में कोई भी ऐसी स्पीसीज नहीं है जिसके लिए फूड के रिसोर्सेज क्या हो, अनलिमिटेड हो और वो एक्सपोनेंशियली ग्रोथ करे। This lead to competition between individual for limited resources. यानी जब रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं तो उन इंडिविजुअल के बीच में क्या स्टार्ट हो जाता है, कंपटीशन हो जाता है। Eventually the fittest individual will survive and reproduce. सही बात है, जो सबसे ज़्यादा फिट होगा वो क्या करेगा, कंपटीशन करके जीत जाएगा, वही क्या करेगा, आगे सर्वाइव करेगा और रिप्रोडक्शन करेगा। The government, governments of many countries have also realized this fact and introduced various restraint with a view, view to limit hum-, human population growth. सही बात है, बहुत सारे देश हैं जिनकी सरकारों ने क्या करा है, कुछ ऐसे रूल लाए हैं जिससे क्या किया जा सके, ह्यूमन पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सके। क्यों? क्योंकि कंपटीशन क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। नेक्स्ट बोल रहा है in nature a given habitat has enough resources to support maximum possible number beyond which no further growth is possible. हाँ, एक मैक्सिमम नंबर तक क्या कर सकती है, सपोर्ट कर सकती है उस पॉपुलेशन को, लेकिन उसके बियॉन्ड, उसके आगे जाने पर वो पॉपुलेशन को सपोर्ट नहीं करती, यानी वहाँ पर इंडिविजुअल सर्वाइव नहीं करते, कंपटीशन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बोला है let us call this limit as nature carrying capacity, और उस लिमिट को हम क्या बोलते हैं, कैरिंग कैपेसिटी, और जिसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम किससे, के से, for that species in that habitat. ठीक है, नेक्स्ट बोला है a population growing in a habitat with limited resources so initially a lag phase. अगर अपन बात करें, देखो इस कर्व की बात करता हूं, ये जो ब्लू लाइन वाला दिखा रहा है ये किसको दिखा रहा है, लॉजिस्टिक ग्रोथ। तो क्या बोल रहा है कि जो इनिशियली ये यहां से लेकर यहां तक का जो पैटर्न है इसको हम बोलते हैं लेग फेज, इसको हम क्या बोलते हैं, बी को लॉग फेज, और इस पॉइंट को हम बोलते हैं क्या, एक टाइप से सेचुरेशन आ गया, और इसको बोलते हैं एसिम्प्टोट। ठीक है, या इसको हम डिक्लेरेशन भी बोलते हैं। तो अलग-अलग नाम है, लेग है, इसको लॉग को हम एसिलरेशन बोल सकते हैं, इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, डिक्लेरेशन, और इसको हम क्या बोलेंगे, एसिम्प्टोट, है ना। तो ये चार पॉइंट आपको किसमें देखने को मिलेंगे, लॉजिस्टिक ग्रोथ के अंदर देखने को मिलेंगे। तो क्या बोल रहा है, initially a lag phase followed by phase of acceleration, second वाली कौन सी, एसिलरेशन, थर्ड कौन सी, deceleration, and finally asymptote when the population density reaches the carrying capacity. और जब कैरिंग कैपेसिटी पे पहुंच जाती है तो कौन सी फेज आ, आ जाती है, asymptote. A plot of N in relation to time T result in sigmoid curve, और कर्व कैसा देखने को मिलेगा आपको इसमें, सिग्मोइड, जबकि एक्सपोनेंशियल में कैसा देखने को मिलता है आपको, J shape. This type of population growth is called Verhulst Pier logistic growth, है ना, is described by following equation. और हम किस इक्वेशन से देख सकते हैं, dn upon dt is equal to R N K minus N upon K की फॉर्म में हम इस इक्वेशन को एक्सप्रेस करेंगे, जहां पे एन क्या है, population डेंसिटी है टी टाइम पे, आर क्या है, intrinsic rate of natural increase है, और के क्या है, कैरिंग कैपेसिटी है। ठीक है, since resources for growth for most animal population are <coughs> finite and become limit sooner or later, the logistic growth model is considered a more realistic one. सही बात है, कोई भी population हो सकता है स्टार्टिंग में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ करे, लेकिन लास्ट में जाकर इसको कौन सा कर्व फॉलो करना पड़ेगा, लॉजिस्टिक ग्रोथ ही फॉलो करनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये कुछ आपका <clears throat> population के बारे में दे रखी थी। अब हम देखते हैं population रिगार्डिंग क्वेश्चन क्या क्या है। ठीक है, देखो यहां बोल रहा है if Drosophila in laboratory population 80, यानी स्टार्टिंग में जो population साइज था वो कितना था, 80। 8 Drosophila in laboratory population of 80 died during a week, और डेथ कितने की होगी, 8 की होगी। तो यहां से आपको क्या बताना है, डेथ रेट बतानी है। और मैंने बताया था डेथ रेट के लिए क्या करना है आपको, डेल्टा एन is upon N delta T, है ना। तो एक क्या बोल रहे हैं, एक वीक के अंदर तो डेथ रेट निकालनी है, तो डेल्टा एन चेंज कितना आया 8 का, किसमें से, 80 में से, कितने वीक में, एक वीक में, तो कितना आ गया 0.1, तो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। क्या बोल रहा है, यही तो बोल रहा है डेथ रेट निकालनी है, कितनी, 8 की डेथ हुई, कितने में से, 80 में से हुई, तो डेथ रेट क्या होगी, delta N upon N delta T के। नेक्स्ट बोल रहा है दो कॉलम दे रखे हैं आपको, लिस्ट 1 दे रखी है और लिस्ट 2 दे रखी है। पहला बोल रहा है लॉजिस्टिक ग्रोथ, दूसरा बोल रहा है exponential growth, expanding age pyramid और स्टेबल एज पिरामिड। देखो अपन पहले लिस्ट सेकंड चेक करते हैं जिसमें किसका करेक्टर क्या दे रहा है। पहले बोल रहा है unlimited resources availability condition. Unlimited resources available कौन सी कंडीशन में होंगे, जब ग्रोथ क्या होगी, एक्सपोनेंशियली होगी। तो एक्सपोनेंशियली ग्रोथ के लिए क्या होगा, अनलिमिटेड रिसोर्सेज। फिर बोल रहा है लिमिटेड रिसोर्सेज अवेलेबिलिटी कंडीशन। अब लिमिटेड रिसोर्सेज किसमें होगा, लॉजिस्टिक ग्रोथ में होगा, तो ये लॉजिस्टिक ग्रोथ को रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर बोल रहा है the percent individual of pre reproductive age is larger followed by reproductive and post reproductive age group. यानी प्री रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल के नंबर क्या होंगे, ज़्यादा होंगे किसके कंपैरिजन में, रिप्रोडक्टिव और पोस्ट रिप्रोडक्टिव। और जब भी प्री रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल के नंबर ज़्यादा होते हैं, वो जब रिप्रोडक्टिव में एंटर करते हैं तो इन फ्यूचर Population डिक्लाइन ना होकर क्या होती है, एक्सपांड करती है, ग्रोथ होती है, है ना। तो किसको रिप्रेजेंट करा, करेगा, ग्रोइंग Population को या एक्सपेंडिंग एज पिरामिड को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये किसको बता रहा है, है ना। नेक्स्ट बोल रहा है the percent individual of pre reproductive and reproductive age group are same. जब प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव दोनों एज ग्रुप क्या हो, उनके नंबर लगभग सेम हो, तो वो पिरामिड हमेशा कैसा होता है, स्टेबल पिरामिड होता है। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर दिया, स्टेबल पिरामिड को, है ना। तो ये चीजें अपने को देखनी। तो क्या हो जाएगा, ए का सेकंड हो जाएगा, बी का फर्स्ट, ए का सेकंड, बी का फर्स्ट, फोर्थ ऑप्शन, है ना। नेक्स्ट बोलना है अमेंसलिज्म कैन बी रिप्रेजेंटेड एज। अब हम बात करेंगे कुछ इंटरेक्शन की, ठीक है। आपको एक टेबल दे रखी है Population इंटरेक्शन में, है ना। Population इंटरेक्शन क्या है कि कोई भी हैबिटाट में या कोई भी कम्युनिटी के अंदर अगर हम बात करें तो कोई भी सिंगल Population सर्वाइव नहीं करती। हर एक Population या हर एक स्पीसीज दूसरे पे क्या रहती है, डिपेंड रहती है। अगर हम ऑटोट्रॉप्स की बात करें, जैसे प्लांट की बात करें तो प्लांट अपना फूड खुद बनाते हैं, यानी ऑटोट्रॉप्स है वो, है ना। तो वो भी सिंगल या अलोनली प्रेजेंट नहीं हो सकते। रीज़न, क्योंकि प्लांट को पोलिनेशन के लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है, इंसेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी।
उनको मिनरल्स की जरूरत पड़ती है, तो मिनरल्स का काम कौन करता है? डीकम्पोजर करते हैं। यानी कहने का मतलब प्लांट भी अकेले कभी सर्वाइव नहीं कर सकते, हर स्पीसीज एक दूसरे के ऊपर क्या रहती है? डिपेंड रहती है। अब इस डिपेंड रहने से या इंटरेक्शन में किसी स्पीसीज को बेनिफिट हो जाता है, दोनों में, कई बार दोनों को बेनिफिट होता है, कई बार दोनों को लॉस होता है, कई बार एक को लॉस होता है, दूसरी अनअफेक्टेड होती है। तो ऐसे कुछ इंटरेक्शन दे रखे हैं। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि दो स्पीसीज है, ए और बी। अगर ए को भी बेनिफिट हो रहा है, बी को भी बेनिफिट हो रहा है, यानी दोनों को आप, आपस में इंटरेक्शन के बाद बेनिफिट हो रहा है, तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? म्यूचुअलिज्म। यहाँ बोल रहा है नेगेटिव नेगेटिव, यानी दोनों स्पीसीज को इंटरेक्शन के बाद क्या हुआ? दोनों को लॉस हुआ, दोनों को लॉस हुआ तो इसको क्या बोलते हैं हम? कंपटीशन। फिर बोल रहा है एक को बेनिफिट हुआ, दूसरे को क्या हुआ? लॉस। जब एक को बेनिफिट और दूसरे को लॉस होता है तो उसको बोलते हैं हम प्रीडेशन, जैसे हम टाइगर और डियर की बात कर सकते हैं। फिर अगर अपन बात करें एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव, ये बात कर रहा है पैरासिटिज्म, जहां पर होस्ट को तो क्या होता है लॉस, और पैरासाइट को क्या होते हैं बेनिफिट होते हैं। अगर हम बात करें कि एक स्पीसीज को क्या हो रहा है बेनिफिट हो रहा है, जबकि दूसरी अनअफेक्टेड है, यानी जीरो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है अनअफेक्टेड, तो इस कंडीशन को हम बोलेंगे कमेंसलिज्म। और लास्ट वन क्या कह रहा है कि एक को लॉस हो रहा है दूसरी अनअफेक्टेड है, उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं अमेंसलिज्म। और क्वेश्चन में आपको यही पूछा गया है कि यहाँ पर अमेंसलिज्म कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी एक स्पीसीज नेगेटिव होगी दूसरी कैसी होगी जीरो, यानी एक को लॉस होगा दूसरी कैसी होगी अनअफेक्टेड। देखो क्या बोल रहा है, amensalism can be represented as, एक को, एक को क्या होगा लॉस, दूसरी क्या होगी अनअफेक्टेड, तो यहाँ पे लॉस नहीं हो रहा। फिर यहाँ बोल रहा है यहाँ लॉस हो रहा है, यहाँ अनअफेक्टेड है, बिल्कुल सही बात है, ये अमेंसलिज्म हो सकता है। यहाँ बोल रहा है पॉजिटिव जीरो, यानी कमेंसलिज्म को रिप्रेजेंट कर रहा है, ए को बेनिफिट हो रहा है बी को भी बेनिफिट हो रहा है, यानी म्यूचुअलिज्म को रिप्रेजेंट कर रहा है। ए को बेनिफिट लॉस हो रहा है, दूसरे को भी क्या हो रहा है लॉस हो रहा है, मतलब ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है कंपटीशन। तो अमेंसलिज्म को कौन रिप्रेजेंट करेगा सेकंड वाला, यानी एक को लॉस दूसरा अनअफेक्टेड। ठीक है, next, which one of the following statement can not be connected to predation. देखो प्रीडेशन के रिगार्डिंग हम बात करें तो कौन-कौन से स्टेटमेंट प्रीडेशन, सबसे पहले हम बात करते हैं प्रीडेशन है क्या। अगर हम प्रीडेशन की बात करें तो प्रीडेशन में जैसे आप बात करोगे तो आपके दिमाग में एग्जाम्पल आता है टाइगर और डियर का, यानी टाइगर डियर को कैच करता है, उसको किल करता है और अपने फूड की, फूड की फॉर्म में यूज करता है। तो अगर हम बात करें तो टाइगर को तो क्या हो गया बेनिफिट हो गया, जबकि डियर को क्या हो गया लॉस हो गया। तो वहां पर टाइगर तो क्या है प्रीडेटर स्पीसीज है और डियर क्या है प्रे स्पीसीज है। अगर हम नेचर में बात करें तो प्रीडेशन का बहुत बड़ा रोल है। कैसे? क्योंकि जितने भी एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में जो एनर्जी का ट्रांसफर होता है या फूड एनर्जी का ट्रांसफर होता है वो किसके थ्रू होता है? प्रीडेशन के थ्रू। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्या हो गया, एनर्जी का जो नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल में जो ट्रांसफर होना है वो किसके थ्रू हो रहा है? प्रीडेशन के थ्रू। दूसरा क्या होता है कि प्रीडेशन जो प्रे Population है उसको अंडर कंट्रोल रखती है, यानी प्रे Population को बढ़ने नहीं देती, उसको कंट्रोल में रखती है। तीसरा, अगर हम प्रीडेटर को हटा दें तो प्रे Population इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि उनमें कंपटीशन होकर वो क्या हो जाती है, एक्सटिंक्ट हो जाती है। यानी कहने का मतलब प्रीडेटर क्या करता है, स्पीसीज डाइवर्सिटी को भी मेंटेन करता है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है देखो, which one of the following statement can not be connected to predation, यानी कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो प्रीडेशन को कनेक्ट नहीं कर सकता, है ना। तो सबसे पहला, पहली बात बोल रहा है it might lead to extinction of a species, यानी अगर कोई प्रीडेटर किसी प्रे स्पीसीज का ओवर एक्सप्लॉयटेशन करना स्टार्ट कर दे, तो जब ओवर एक्सप्लॉयटेशन करना स्टार्ट करेगा तो उस कंडीशन में प्रे स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो सकती है। तो बिल्कुल सही बात है कि अगर क्या करने लग गए, ओवर एक्सप्लॉयटेशन करने लग गए, तो एक स्पीसीज क्या हो सकती है, एक्सटिंक्ट हो सकती है। यानी ये तो प्रीडेशन को क्या करता है, कनेक्ट करता है। फिर बोल रहा है both the interacting species are negatively impact. आपने देखा था कि प्रीडेशन में ए स्पीसीज को तो क्या हो रहा था, बेनिफिट हो रहा था, और बी स्पीसीज को क्या हो रहा था, लॉस हो रहा था। यानी एक स्पीसीज को बेनिफिट होता है, दूसरी स्पीसीज को क्या होता है, लॉस। जबकि ये बोल रहा है कि दोनों स्पीसीज को क्या होता है, लॉस होता है। तो बिल्कुल गलत बात है कि दोनों स्पीसीज को लॉस नहीं होता। तीसरा बोल रहा है it is necessitated by nature to maintain ecological balance. सही बात है, इकोलॉजिकल बैलेंस बनाने का काम किसका है, प्रीडेशन का। कैसे कि अगर प्रीडेटर नहीं होंगे तो प्रे स्पीसीज बहुत ज़्यादा क्या कर सकती है, इन्वेशन कर सकती है, बढ़ सकती है नंबर में, तो इकोलॉजिकल जो बैलेंस है वो क्या हो सकता है, डिस्टर्ब हो सकता है। तो इकोलॉजिकल बैलेंस को मेंटेन करने का काम किसका है, प्रीडेशन का है। तो बिल्कुल सही बात है। फिर बोला है it help in maintaining species diversity in a community. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर प्रीडेटर को हम हटा देते हैं तो प्रे Population इतनी ज़्यादा नंबर में इंक्रीज होती है जो आपस में कंपटीशन करके क्या हो सकती है, एक्सटिंक्ट हो सकती है। तो स्पीसीज डाइवर्सिटी को मेंटेन करने का काम भी किसका है, प्रीडेशन का है। तो यहाँ पे पूछा है कैन नॉट बी कनेक्टेड, तो कौन सा कनेक्टेड नहीं है प्रीडेशन से, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। यहाँ पे भी बोल रहा है निम्नलिखित में कौन सा कथन परभक्षिता से नहीं जोड़ा जा सकता, तो इसमें एक जाति विलुप्त हो सकती है, होती है नहीं बोला, हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है अगर ओवर एक्सप्लोइटेशन हो। परस्परीकरण करने वाली दोनों जातियों को नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, नहीं, एक को क्या होगा, एक पॉजिटिव अफेक्टेड होगी, दूसरी नेगेटिव। पारिस्थितिक संतुलन को कायम रखने के लिए इसे प्रकृति द्वारा आवश्यक बनाया गया, बिल्कुल सही बात है। फिर बोल रहे हैं यह एक समुदाय में जैव विविधता को कायम रखने में सहायक है, बिल्कुल सही बात है।
नेक्स्ट बोल रहा है neet 2021 का क्वेश्चन है, in spite of inter specific competition. सबसे पहले तो अपन बात करते हैं कि ये इंटर स्पेसिफिक और इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन क्या है। देखो इंटर स्पेसिफिक, इंटर यानी दो स्पीसीज के बीच का कंपटीशन। अगर दो स्पीसीज के इंडिविजुअल के बीच में कंपटीशन हो रहा है तो वो है इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन। वहीं अगर अपन इंट्रा की बात करें तो एक ही स्पीसीज के इंडिविजुअल के बीच में होने वाला जो इंटरेक्शन है उसको हम क्या बोलेंगे, इंट्रा स्पेसिफिक। तो क्या बोल रहा है, in spite of interspecific competition in nature, which mechanism the competing species might have evolved for their survival। यानी प्रकृति में अंतरजातीय प्रतिस्पर्धा के बावजूद प्रतिस्पर्धा करने वाली जातियों में अपनी उत्तरजीविता के लिए कौन सी विधि का विकास किया होगा। यानी <clears throat> देखो अगर हम यहां पे बात करें कि दो स्पीसीज कंपटीशन कर रही है और दोनों को साथ-साथ रहना है, तो दोनों को साथ-साथ रहने के लिए या तो क्या करना पड़ेगा, अपने फूड के रिसोर्सेज को अलग करना पड़ेगा, है ना। क्योंकि अगर उसी फूड रिसोर्सेज में अगर दोनों स्पीसीज कंपटीशन करती रही तो जो सुपीरियर है वो सर्वाइव करेगी, इंफीरियर वहां से क्या कर दी जाएगी, एक्सक्लूड कर दी जाएगी। तो पहला बोल रहा है प्रीडेशन। प्रतिस्पर्धा करने वाली जातियों में अपनी उत्तरजीविता के लिए कौन सी विधि का विकास किया गया है। पहला बोल रहा है कि प्रीडेशन, फिर बोल रहा है रिसोर्सेज पार्टीशनिंग, फिर बोल रहा है कंपटीशन रिलीज या कॉम्पिटिटिव रिलीज, और नेक्स्ट है म्यूचुअलिज्म। यानी <clears throat> दो स्पीसीज कंपटीशन कर रही है और दोनों स्पीसीज को वहीं पे सर्वाइव करना है। जैसे आपको याद होगा डार्विन फिंचेस, यानी डार्विन की जो 14 फिंचेस थी उनमें क्या हुआ, कंपटीशन स्टार्ट हुआ। तो उन्होंने क्या करा, अपने फूड के रिसोर्सेज को क्या कर दिया, डिवाइड कर लिया, यानी पार्टीशन कर लिया। अब organism या तो फूड के रिसोर्सेज की पार्टीशन कर ले या क्या कर ले, अपना फोरेजिंग टाइम चेंज कर ले, यानी खाना खाने का टाइम क्या कर ले चेंज। यानी एक स्पीसीज डे टाइम में फीडिंग कर रही है तो दूसरी स्पीसीज नाइट में क्या करना स्टार्ट कर दे, फीडिंग करना स्टार्ट कर दे। तो क्या बोला, inter specific competition in nature which mechanism the competitive species might have evolved for their survival. अपने आप को सर्वाइव करने के लिए वो कौन सी मैकेनिज्म अपनाए जिससे वो क्या करे, कंपटीशन को भी अवॉइड कर दे और सर्वाइव भी कर जाए। तो क्या करो, रिसोर्सेज को क्या कर लो, पार्टीशन कर लो। तो रिसोर्सेज पार्टीशन के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, या संसाधन विभाजन के थ्रू क्या कर सकते हैं, स्पीसीज इवोल्व हो सकती है या सर्वाइव कर सकती है। नेक्स्ट बोला, while explaining interspecific interaction a population positive sign is assigned for beneficial. सही बात है, पॉजिटिव बेनिफिशियल को, negative sign for assign for detrimental interaction and zero natural inter neutral interaction के लिए। पॉजिटिव बेनिफिट हो रहा है, नेगेटिव रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, डेट्रीमेंटल, और जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है न्यूट्रल को। Which of following interaction can be assigned positive negative. एक तो बोल रहा है पॉजिटिव, एक बोल रहा है नेगेटिव। देखो अगर हम पॉजिटिव और नेगेटिव की बात करें तो अपने पास पॉजिटिव और नेगेटिव के दो है।
एक तो कौन है, प्रीडेशन है, दूसरा है पैरासिटिज्म। प्रीडेशन में भी एक स्पीसीज को बेनिफिट हो रहा है, एक को लॉस हो रहा है। पैरासिटिज्म में भी एक स्पीसीज को बेनिफिट हो रहा है, एक को क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। हम देखते हैं ऑप्शन में क्या दिया गया है। जब ऑप्शन की बात कर रहे हैं तो पहला बोल रहा है अमेंसलिज्म। अमेंसलिज्म रिप्रेजेंट करता है नेगेटिव और जीरो को। कमेंसलिज्म रिप्रेजेंट करता है प्लस एंड जीरो, यानी एक को बेनिफिट होगा दूसरी अनअफेक्टेड। कंपटीशन रिप्रेजेंट करता है नेगेटिव नेगेटिव, यानी दोनों स्पीसीज को क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। जबकि प्रीडेशन क्या रिप्रेजेंट करता है, पॉजिटिव नेगेटिव। तो कौ-, कौन सा ऑप्शन जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। यानी यहाँ पे यही तो पूछा है कि एक स्पीसीज दो स्पीसीज के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, एक को पॉजिटिव और दूसरे को कौन सा अफेक्ट हो रहा है, नेगेटिव, तो कौन सा होगा, प्रीडेशन। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, हाँ आपको दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, given below are two statement, दो स्टेटमेंट दे रखे हैं कंपटीशन के रिगार्डिंग। पहला बोल रहा है Gause competitive exclusion principle state that two closely related species competing for the same resources cannot coexist indefinitely and competitively inferior one will be in-, eliminate eventually. Direct ncert की लाइन है कि गॉस प्रिंसिपल क्या बोलता है कि जब रिसोर्सेज लिमिटेड हो तो दो क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज आपस में क्या करती है, कंपटीशन करती है, जहां सुपीरियर स्पीसीज इंफीरियर स्पीसीज को उस रीजन से हटा देती है, यानी एक्सक्लूड कर देती है, एलिमिनेट कर देती है। तो क्या स्टेटमेंट वन करेक्ट है क्या? तो स्टेटमेंट वन बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा बोल रहा है in general carnivorous are more adversely affected by competition than herbivorous. अगर हम बात करें in general carnivorous are more adversely affected by competition than herbivorous. देखो सबसे पहले अगर अपन बात करें तो कार्निवोरस के नंबर हमेशा हर्बीवोरस के कंपैरिजन में क्या होते हैं, कम होते हैं, ठीक है। तो अगर हम देखें कि जितने भी हर्बीवोरस है वो ग्रासेस के लिए कंपटीशन क्या करते हैं, ज़्यादा करते हैं। क्यों? क्योंकि हर्बीवोरस के नंबर ज़्यादा है, इवन हर्बीवोरस की स्पीसीज भी क्या है, ज़्यादा है। तो एक डियर भी वहाँ ग्रासेस के लिए कंपटीशन कर रहा है, एक काउ भी वहाँ पर क्या कर रही है, कंपटीशन कर रही है, गोट भी कंपटीशन कर रही है, यानी एक ही एरिया के ग्रासेस के लिए हर्बीवोरस बहुत ज़्यादा कंपटीशन करते हैं। वहीं पर अगर हम टाइगर की बात करें तो टाइगर यानी टॉप लेवल पर ये कंपटीशन धीरे-धीरे क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। यानी कहने का सिंपल मतलब है कि सबसे ज्यादा कंपटीशन आपको हर्बीवोरस के अंदर देखने को मिलेगा, उसके कम, उससे कम किसमें मिलेगा, कार्निवोरस। जबकि ये क्या बोल रहा है कि in general carnivorous are more adversely affected by competition than herbivorous. बिल्कुल गलत, यहाँ पे हर्बीवोरस ज्यादा क्या होंगे, अफेक्टेड होंगे, किसके लिए, कंपटीशन के लिए। तो स्टेटमेंट वन करेक्ट है, स्टेटमेंट टू क्या है, इनकरेक्ट है। तो यहाँ पे देख लो कौन सा statement one is correct but statement ये कौन सा हो गया, सेकंड।
नेक्स्ट बोल रहा है दो लिस्ट दे रखी आपको मैच करना है। अभी अपन ने देखा था म्यूचुअलिज्म, आपको पता है म्यूचुअलिज्म क्या होगा, पॉजिटिव पॉजिटिव, कमेंसलिज्म होगा पॉजिटिव जीरो, अमेंसलिज्म होगा नेगेटिव जीरो, पैरासिटिज्म होगा पॉजिटिव नेगेटिव। देख लो, positive zero commensalism, negative zero amensalism, positive negative parasitism, positive positive क्या होगा, म्यूचुअलिज्म। डायरेक्ट उस टेबल से क्वेश्चन आए, यानी उस एक इतनी सी टेबल से अब तक अपन ने तीन क्वेश्चन देख चुके हैं, यानी सिर्फ वो छोटी सी टेबल से तीन क्वेश्चन आ चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट दो लिस्ट दे रखी है आपको, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो क्या बोल रहा है। पहला बोल रहा है leopard and a lion in a forest grassland. एक लेपर्ड और एक लायन दोनों क्या करेंगे, अपने फूड के लिए क्या करेंगे, कंपटीशन करेंगे, क्योंकि दोनों क्या है, ऑलमोस्ट टॉप लेवल के कंज्यूमर्स हैं, है ना। तो दोनों क्या करेंगे, आपस में कंपटीशन करेंगे फूड के लिए। तो ये एग्जाम्पल किसका देखा जा सकता है, कंपटीशन का। फिर बोल रहा है cuckoo laying egg in a crow nest, इसको बोलते हैं हम ब्रूड पैरासिटिज्म। देखो ब्रूड पैरासिटिज्म आपको देखने को मिलती है बर्ड्स के अंदर। Brood parasitism is a kind of parasitism जहां पर क्या होता है, एक बर्ड अपने एक दूसरे बर्ड के जो नेस्ट है उसमें क्या कर देते हैं, रख देते हैं। होता क्या है कि दोनों के जो एग है वो मार्किंग में, पैटर्न में, कलर में ऑलमोस्ट क्या होते हैं, सेम होते हैं। ऐसा ही किस में देखने को मिलता है, कोयल और कौवे के अंदर। वहां पर क्या होता है कि कोयल यानी कुकू क्या करती है, अपने एग किस में रख देती है, क्रो के नेस्ट में रख देती है, जहां पे क्रो उसको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, इंक्यूबेट करने का काम करता है। तो ये भी एक मतलब एक टाइप का क्या है, ब्रूड पैरासिटिज्म का एग्जाम्पल है। तो cuckoo laying egg in crow nest, तो किसका एग्जाम्पल हो गया, ब्रूड पैरासिटिज्म। फिर बोल रहा है fungi and root of higher plant in mycorrhiza. Mycorrhiza की बात करें तो माइकोराइजल एसोसिएशन क्या है कि हायर प्लांट की रूट और फंगल के बीच का एसोसिएशन है, जहां पे फंगस क्या करती है, लार्ज या जो ट्रीज है उनको क्या करती है, मिनरल और वाटर एब्जॉर्ब करती है, या उनको वाटर और मिनरल प्रोवाइड करती है, जिससे प्लांट को क्या हो गया, बेनिफिट। रिटर्न में क्या करता है प्लांट, उसको फूड और शेल्टर प्रोवाइड करवाता है, तो फंगस को भी क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया, यानी दोनों स्पीसीज को क्या हो रहा है, प्रॉफिट। और जहां दोनों स्पीसीज को प्रॉफिट होता है प्लस प्लस, उसको हम बोलते हैं म्यूचुअलिज्म। तो ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, म्यूचुअलिज्म को। फिर बोल रहा है a cattle egret and a cattle in a field. देखो केटल एग्रेट, जैसे आपने बगुला नाम सुना होगा, व्हाइट व्हाइट कलर के बगुले घूमते हैं। तो होता क्या है कि जहां पर जो काऊ वगैरह या जो केटल्स होते हैं जो ग्रेजिंग करते हैं, तो जब वो ग्रास के अंदर ग्रेजिंग करते हैं, चलते हैं, तो उनकी वजह से ग्रासेस हिलती है और वो ग्रासेस हिलने की वजह से ग्रासेस के अंदर जो छुपे हुए इंसेक्ट है वो क्या आते हैं, बाहर आते हैं। तो जब वो छुपे हुए इंसेक्ट बाहर आते हैं तो एग्रेट बर्ड यानी बगुला उसको इजीली इंसेक्ट को क्या कर लेता है, कैप्चर कर लेता है। अब देखो हुआ क्या, हुआ क्या कि काऊ या केटल वो तो अपने आप में फूड की ग्रेजिंग कर रहे थे, है ना, तो उनको कोई अफेक्ट नहीं हुआ उस इंटरेक्शन से, लेकिन उनकी चलने की वजह से इंसेक्ट बाहर आए और बाहर आने पर इजीली बगुले ने उसको क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया। तो यानी उस एग्रेट बर्ड को क्या हो गया, बेनिफिट, जबकि काऊ क्या रही, अनअफेक्टेड रही। तो इस टाइप का जो इंटरेक्शन होता है जिसमें एक को प्रॉफिट हो रहा है दूसरा अनअफेक्टेड, यानी पॉजिटिव और जीरो, उसको हम बोलते हैं कमेंसलिज्म। तो यानी किसका एग्जाम्पल हो गया, कमेंसलिज्म का। तो क्या होगा, फर्स्ट का फर्स्ट, सेकंड का सेकंड और थर्ड का थर्ड और फोर्थ का फोर्थ।
हेलो बच्चों, आज अपन देखने वाले हैं बायोलॉजी की टेंथ यूनिट इकोलॉजी। तो उसके अंदर प्रीवियस फाइव ईयर के क्वेश्चन अपन लेके चलने वाले हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। तो उसमें अपन देखते हैं सबसे पहले <clears throat> अगर अपन बात करें तो Ecosystem के अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं पिछले पाँच सालों में। तो अपन ने एनालिसिस किया पिछले पाँच सालों का, तो हमने क्या देखा कि पिछले पाँच सालों में लगभग दस से बारह क्वेश्चन Ecosystem से आए हैं, और उसमें भी कहाँ से, productivity, decomposition, energy pyramid, energy से एनर्जी फ्लो और पिरामिड से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आज अपन उन्हीं के बारे में डिस्कस करते हैं, साथ ही हम ncert का रेफरेंस देंगे कि कहाँ से कौन सा क्वेश्चन आया है। तो देखो सबसे पहले अपन चलते हैं, पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, in relation to gross primary productivity and net primary productivity of an ecosystem, which one of the following statement is correct. यानी आपको किसके बारे में पूछ रहा है, ये पूछ रहा है प्रोडक्टिविटी के बारे में। तो क्यों ना सबसे पहले अपन ncert का रेफरेंस लेके प्रोडक्टिविटी के बारे में बात करते हैं। हम बात कर रहे हैं प्रोडक्टिविटी, तो प्रोडक्टिविटी के बारे में ये आपको क्या बता रहा है उसके बारे में देखते हैं। क्या बोल रहा है, a constant input of solar energy is the basic requirement of any ecosystem and function and, and sustain. यानी एक Ecosystem की जो प्राइमरी यूनिट है या जो बेसिक यूनिट है उसको अपने आप को फंक्शन करने के लिए या सस्टेन करने के लिए वो क्या है, एनर्जी। और एनर्जी का जो मेन सोर्स है वो कौन है, सन है। नेक्स्ट बोल रहा है primary production is defined as the amount of biomass, amount of biomass और organic matter produce per unit area over a time period by plant during photosynthesis. आप इसको कैसे डिफाइन कर रहे हो प्राइमरी प्रोडक्शन को, देखो क्या बोल रहा है, primary production is defined as the amount of biomass, यानी जो टोटल बायोमास है, या हम बायोमास को क्या बोल सकते हैं, Organic matter product produce per unit area over a time period by plant during photosynthesis. यानी प्लांट के थ्रू एक पर्टिकुलर यूनिट एरिया के अंदर जो फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो ऑर्गेनिक मैटर बनाया जा रहा है उसी को हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी प्रोडक्शन। नेक्स्ट बोल रहा है it is expressed as the term of weight. आप वेट के टर्म, टर्म में आप उसको एक्सप्रेस कर सकते हो या आप उसको किसके टर्म में, एनर्जी के टर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो। तो आप क्या कर रहे हो, it is expressed in the term of weight और एनर्जी। एनर्जी के फॉर्म में आप एक्सप्रेस करोगे तो kilo calorie metre inverse two, और यहाँ पर क्या, ग्राम मीटर इनवर्स टू। नेक्स्ट बोल रहा है the rate of biomass production is called productivity. और यही जो बायोमास प्रोडक्शन की जो रेट है उसी को हम क्या बोल रहे हैं, प्रोडक्टिविटी। नेक्स्ट बोला है it is expressed in the term of gram metre inverse year inverse. यानी आप एक पर्टिकुलर यूनिट एरिया की बात कर रहे हो, उसके अंदर आप क्या देख रहे हो, कितने वेट में बायोमास प्रोड्यूस हो रहा है उसके रेस्पेक्ट में, या आप एनर्जी के फॉर्म में करोगे तो किलो कैलोरी के फॉर्म में आप इसको क्या कर सकते हो, एक्सप्रेस कर सकते हो। To compare the productivity of different ecosystem, और आप दो अलग-अलग Ecosystem की प्रोडक्टिविटी को डिफ-, आप क्या कर सकते हो, उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। जैसे आप अगर बात करें हम डेजर्ट Ecosystem की, तो डेजर्ट Ecosystem की प्रोडक्टिविटी अलग है, जबकि ट्रॉपिकल की <clears throat> प्रोडक्टिविटी अलग है। It can be divided into gross primary productivity. आप प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। सबसे पहले कौन सा, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, जिसको हम क्या बोलते हैं, जीपीपी। ठीक है। दूसरा आप किसकी फॉर्म में इसको एक्सप्रेस कर सकते हो, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, जिसको हम क्या बोलते हैं, एनपीपी। यानी प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कितने टाइप की, दो टाइप की, gross primary productivity and net primary productivity. Gross primary productivity क्या है, देखो, gross primary productivity of an ecosystem is the rate of production of organic matter during photosynthesis. यानी प्लांट के थ्रू, फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो डेवलप किया गया या जो बनाया गया ऑर्गेनिक मैटर है वही क्या है, ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है। ठीक है। A considerable amount of GPP is utilized by plant in respiration. अब क्या करता है प्लांट, उस जीपीपी की कुछ अमाउंट किसमें यूज कर लेता है, respiration. Gross primary productivity minus respiration loss R is the net primary productivity. यानी जितना बायोमास प्रोड्यूस किया जाता है फोटोसिंथेटिक प्लांट के थ्रू, उसमें से प्लांट कुछ रेस्पिरेशन में क्या कर लेता है, उस एनर्जी को यूज कर लेता है। रेस्पिरेशन में यूज करने के बाद जितनी भी एनर्जी बची होती है हम उसको क्या बोलते हैं, एनपीपी। आप इसको किसकी फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हो, NPP is equal to GPP minus R. ये आपने किसमें लॉस कर दिया, रेस्पिरेशन में लॉस कर दिया। तो एनपीपी का फॉर्मूला क्या होगा, जीपीपी माइनस आर। देखो नेक्स्ट क्या बोल रहा है, Net primary productivity is the available biomass for consumption to heterotrophs यानी herbivorous and decomposer. Very important. क्या बोल रहा है कि नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी वो बायोमास है जो किसके लिए अवेलेबल है, हेटेरोट्रॉप्स के लिए, चाहे वो हर्बीवोरस हो चाहे वो डीकम्पोजर हो, तो उनके लिए जो अवेलेबल एनर्जी है वो कौन सी है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। नेक्स्ट बोल रहा है secondary primary productivity is defined as the rate of formation new organic matter by consumer. अपन क्या पढ़ते हैं, <clears throat> अगर हम बायोटिक फैक्टर की बात करें तो सबसे पहले हम प्रोड्यूसर की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, प्रोड्यूसर। और प्रोड्यूसर के बाद कौन आते हैं, कंज्यूमर। अब देखो यहां पर जो ऑर्गेनिक मैटर सिंथेसिस किया जाएगा उसको तो हम बोल रहे हैं प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, लेकिन जो कंज्यूमर लेवल पर ऑर्गेनिक मैटर सिंथेसिस होगा उसको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। बात आती है कंज्यूमर लेवल में क्या हर्बीवोरस आएंगे, यस हर्बीवोरस अगर ऑर्गेनिक मैटर सिंथेसिस कर रहे हैं तो वो क्या है, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। अगर अपन बात करें प्राइमरी कार्निवोरस, अगर प्राइमरी कार्निवोरस भी ऑर्गेनिक मैटर सिंथेसिस कर रहे हैं तो वो भी क्या है, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। सेकेंडरी कार्निवोरस या टॉप कार्निवोरस या टॉप कंज्यूमर की बात करें तो उनके थ्रू भी जो बायोमास प्रोड्यूस होगा वो भी क्या है, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी है। नेक्स्ट बोला primary productivity depend on plant species inhabiting a particular area. बिल्कुल सही बात है कि जो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है वो किस पे डिपेंड करेगी, वहां पर प्रेजेंट प्लांट के ऊपर डिपेंड करेगी। It also depend on variety of environmental factor, availability of nutrient and photosynthetic capacity of the plant. Plant की फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस करने की कैपेसिटी ज़्यादा होगी तो प्रोडक्टिविटी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। वहाँ पर इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट ज़्यादा होंगे तो प्रोडक्टिविटी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। यानी कहने का मतलब है कि प्रोडक्टिविटी वहाँ के प्लांट स्पीसीज पर भी डिपेंड करेगी, साथ ही साथ सराउंडिंग एनवायरनमेंट के फैक्टर पे भी डिपेंड करेगी, इवन प्लांट की फोटोसिंथेसिस की रेट पे भी क्या करेगी, प्रोडक्टिविटी डिपेंड करेगी। नेक्स्ट बोला है therefore it vary in different type of ecosystem, और इसी के बेसिस पे आपने डिफरेंट डिफरेंट Ecosystem बना दिए। ट्रॉपिकल में सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी, डेजर्ट में कम, टेम्परेट में मीडियम टाइप की। नेक्स्ट <clears throat> क्या बोल रहा है, the annual net primary productivity, annual net primary productivity की बात कर रहा है, जीपीपी की बात नहीं कर रहा। जब हम एनुअल एनपीपी की बात करते हैं किसकी, तो the net annual, the annual net primary productivity of the whole biosphere, complete biosphere की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली कितनी है, 170 बिलियन टन। और हमेशा ये किस फॉर्म में है, ड्राई वेट की फॉर्म में है, है ना। तो कितनी है कंप्लीट बायोस्फीयर की एनुअल की नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, 170 बिलियन टन, है ना।
<coughs> ऑफ ऑर्गेनिक मैटर हो। Of this despite occupying about 70% of the surface, the productivity of ocean are only 55 billion ton. जब हम बात करते हैं ओशियन की, तो ओशियन की जो टोटल सरफेस एरिया अर्थ का कितना कवर करता है, लगभग 70% कवर करता है, लेकिन 170 बिलियन टन में से केवल बायोमास कितना प्रोड्यूस करता है, 55 बिलियन टन ही बायोमास प्रोड्यूस कर पाता है। नेक्स्ट बोल रहा है rest of course is on land, remaining कितनी बच गई, 115 जो बिलियन टन प्रोडक्टिविटी है वो टेरेस्ट्रियल Ecosystem के थ्रू, यानी टेरेस्ट्रियल की 115 जबकि ओशियन की 55। क्या बोल रहा है, discuss the main reason for the low productivity of ocean with your teacher. अगर हम बात करें कि ओशियन के अंदर लो प्रोडक्टिविटी क्यों है, देखो प्रोडक्टिविटी के लिए मेन दो फैक्टर जरूरी है। सबसे पहला फैक्टर है एनर्जी, और एनर्जी का जो सोर्स है वो है सन, और दूसरा आपको फोटोसिंथेसिस के लिए या प्रोडक्टिविटी के लिए क्या चाहिए, इनऑर्गेनिक कंटेंट चाहिए। तो जब हम ओशियन की बात करते हैं तो ओशियन की जब डेप्थ में हम जाते हैं तो लाइट की इंटेंसिटी धीरे-धीरे क्या होती जाती है, डिक्रीज होती जाती है। और जब हम मिनरल की बात करते हैं तो डीकम्पोजिशन की जो साइट है वो क्या होता है, बॉटम होता है। तो मिनरल्स अगर यहाँ प्रेजेंट है और सोलर एनर्जी यहाँ है तो इसके बीच में बहुत ज़्यादा गैप होने की वजह से यहाँ पर फोटोसिंथेसिस की रेट क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। और फोटोसिंथेसिस की रेट डिक्रीज होने के साथ ही क्या हो जाती है, प्रोडक्टिविटी भी क्या होगी, कम हो गई। अब हम देखेंगे कि प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड कितने क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। ठीक है, देखो पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, पहला पूछा गया है in relation to gross primary productivity and net primary productivity of an ecosystem, which one of the following statement correct. आपको जीपीपी और एनपीपी के रिगार्डिंग ऐसा स्टेटमेंट देखना है जो क्या हो, करेक्ट हो। पहला क्या बोल रहा है, gross primary productivity is always more than net primary productivity. देखो अभी अपन ने एक फॉर्मूला लिखा था, NPP is equal to GPP minus R. ये फॉर्मूला अपन ने अभी थोड़ी देर पहले ड्राइव किया था। यहां पर अगर अपन बात करें तो ये एनपीपी की वैल्यू किसके बराबर है, जब जीपीपी से रेस्पिरेशन लॉस हो जाए तब भी ये किसके बराबर है, एनपीपी के बराबर है। यानी यहां पर अगर अपन अमाउंट की बात करें तो जीपीपी की अमाउंट क्या होगी, ज्यादा होगी, जबकि एनपीपी की अमाउंट क्या होगी, कम। तो बिल्कुल सही बात है कि gross primary productivity is always more than net primary productivity. हमेशा नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी से क्या होगी, जीपीपी ज्यादा ही होगी। ठीक है, दूसरा बोल रहा है, ये करेक्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा बोल रहा है gross primary productivity and net primary productivity are one and same. Same नहीं है। यहाँ पे जीपीपी तो टोटल बायोमास है, जबकि एनपीपी है कि टोटल बायोमास से जो रेस्पिरेशन लॉस हो रहा है वो एनपीपी को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब दोनों सेम नहीं है। तीसरा बोल रहा है there is no relationship Between gross primary productivity and net primary productivity. देखो रिलेशन है इन दोनों के बीच में, तो ये भी क्या हो गया, इनकरेक्ट। फिर बोल रहा है gross primary productivity is always less than net primary productivity, incorrect. GPP हमेशा ज्यादा होगी किसके कंपैरिजन में, एनपीपी के कंपैरिजन में आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। यहाँ देखो एक पारितंत्र में सकल प्राथमिक उत्पादकता और नेट प्राथमिक उत्पादकता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। सकल प्राथमिक उत्पादकता यानी सकल इसको किसको बोलेंगे अपन, जीपीपी को बोलेंगे, तो ये जीपीपी को रिप्रेजेंट कर रहा है। सदैव नेट प्राथमिक उत्पादकता यानी एनपीपी से क्या होती है, अधिक होती है, तो बिल्कुल सही बात है, ये स्टेटमेंट क्या हो गया, करेक्ट हो गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं, in the equation GPP minus R is equal to NPP, यानी NPP is equal to GPP minus R, इसके अंदर आर किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आपने बोला था कि जब जीपीपी में से हम रेस्पिरेशन को लॉस कर देते हैं तो एनपीपी आती है, मतलब ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रेस्पिरेशन लॉस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये बोल रहा है रेस्पिरेशन लॉस, बिल्कुल सही बात है। रेडिएंट एनर्जी नहीं, ये किसको, रिटार्डेशन फैक्टर नहीं, ये इन्वायरमेंटल फैक्टर बिल्कुल नहीं, तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, श्वसन में हानि या रेस्पिरेशन लॉस को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये सेम क्वेश्चन अगेन रिपीट हुआ है, ठीक है, दो, दोनों क्वेश्चन सेम है, पिछले वाला क्वेश्चन भी सेम था ये, और इससे आगे वाला ये भी क्या सेम, क्या बोला इन द इक्वेशन ये दे रखी है GPP minus R is equal to NPP, GPP is gross primary productivity, NPP is net primary productivity, then R, तो आर क्या है यहाँ पे, रेस्पिरेशन लॉस है, तो ये सेकंड ऑप्शन क्या दे रहा है कि रेस्पिरेशन लॉस आर को रिप्रेजेंट कर रहा है। नेक्स्ट बोल रहा है detritivores break down detritus into smaller particle, this process is called, यानी ये प्रोडक्टिविटी खत्म हो गई। यहाँ पर ये बात कर रहा है किसकी, डीकम्पोजिशन की, तो क्यों ना अपन सबसे पहले क्या करें, डीकम्पोजिशन के बारे में बात करें। देखो यहाँ पे अपन बात करते हैं डीकम्पोजिशन की, तो लाइन बाय लाइन अपन देख के चलते हैं। ये क्या बोल रहा है, you may have heard of earthworm being referred to as the farmer friend. हाँ, आपने सुना होगा कि अर्थवॉर्म क्या है, फार्मर का फ्रेंड है। क्यों फ्रेंड है? क्योंकि ये क्या करता है, वहां पर जो डेड ऑर्गेनिक मैटर है उनको ब्रेक डाउन करके एक फर्टाइल सॉइल का फॉर्मेशन करता है। नेक्स्ट बोला है this is also, this is so because they help in breakdown of complex organic matter as well as in loosening of the soil. क्यों आपने फार्मर का फ्रेंड बोला अर्थवॉर्म को? पहला क्या करता है, ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर का ब्रेकडाउन करके उसको सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करता है। दूसरा ये लूजनिंग करता है सोइल की, यानी सोइल को पोरस बनाता है, ठीक है, जिसकी वजह से भी क्या होता है <clears throat> प्लांट्स जो प्रोडक्टिविटी वाले जो प्लांट्स हैं उनमें रूट के अंदर रेस्पिरेशन होना इजी हो जाता है। नेक्स्ट बोल रहा है सिमिलरली डीकम्पोजर Break down complex organic matter into inorganic substance like carbon dioxide, water, nutrient and the process is called decomposition. Decomposition को इसने डिफाइन किया है कि डेड ऑर्गेनिक मैटर या आप बोल सकते हैं कॉम्प्लेक्स डेड ऑर्गेनिक मैटर जब सिंपल इनऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट होते हैं तो हम उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? डीकम्पोजिशन। क्या बोलेंगे हम? डीकम्पोजिशन। नेक्स्ट बोला dead plant remain such as leaf, bark, flower and dead remain of animal including faecal matter constitute detritus. अब आप डेड ऑर्गेनिक मैटर किसको इंक्लूड किया या डेड ऑर्गेनिक मैटर ही कौन है? डेट्राइटस है। आपने लीफ को, जैसे डेड लीफ है तो वो क्या है? डेट्राइटस। आपने बार्क को, बार्क भी क्या है? एक डेट्राइटस है। Even faecal matter, even dead animal, ये सारे के सारे क्या है? डेट्राइटस या dead organic matter. Which is the raw material for decomposition. जो सारे के सारे के रॉ मटेरियल किसके लिए? डीकम्पोजिशन के लिए। The important step in the process of decomposition are fragmentation, leaching, catabolism, humification and mineralization. Total 5 process होती है। Number 1 fragmentation, number 2 leaching, number 3 catabolism, number 4 humification and number 5 क्या होगा? मिनरलाइजेशन। ये आपको स्टेप बाय स्टेप ध्यान रखना है। सबसे पहले अपन बात करते हैं क्या? डेट्रीवोरस। देखो एक होता है डेट्रीवोरस, एक होता है डीकम्पोजर। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं डेट्रीवोरस क्या होते हैं। डेट्रीवोरस वो एनिमल या ऑर्गेनिज्म जो कॉम्प्लेक्स डेड ऑर्गेनिक मैटर को सिंपल ऑर्गेनिक मैटर में ही कन्वर्ट करते हैं वो डेट्रीवोरस। जबकि डीकम्पोजर क्या होते हैं? डेड ऑर्गेनिक मैटर को कन्वर्ट करते हैं किसमें? इनऑर्गेनिक मैटर में। तो ये चीज ध्यान रखना। तो क्या बोला है? डेट्रीवोरस। किसको बोला इसने detritivorous? Earthworm break down detritus into smaller particle. क्या करेगा ये? डेट्राइटस को स्मॉल पार्टिकल में तोड़ेगा। This process is called fragmentation. तो नंबर 1 फ्रेगमेंटेशन के <clears throat> की अगर अपन बात करें प्रोसेस की, तो फ्रेगमेंटेशन क्या है कि कॉम्प्लेक्स डेड ऑर्गेनिक मैटर का सिंपलर ऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट होना क्या है? Fragmentation. By the process of leaching, second step कौन सा? Leaching. Water soluble inorganic nutrient, water soluble inorganic nutrient go down into soil horizon and get precipitated as unavailable salt. सबसे पहले आपने क्या करा, ये मान लो डेड ऑर्गेनिक मैटर है, उसके स्मॉल पार्टिकल्स कर दिए। इनको पार्टिकल करने के टाइम कुछ बाई प्रोडक्ट जो इनऑर्गेनिक सोल्यूबल कंटेंट निकलता है, ये जो मिनरल निकलते हैं, वो वाटर के साथ हॉरिजॉन्टल क्या हो जाते हैं, बैठ जाते हैं। कहाँ पे? सोइल के अंदर। तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? लीचिंग। और वो अनअवेलेबल सॉल्ट होते हैं जो प्लांट को आगे कभी अवेलेबल नहीं होते, है ना। ठीक है, horizontal and horizon and get precipitated as unavailable salt. तो इस चीज को ध्यान रखना, आगे कभी भी अवेलेबल नहीं होंगे। नेक्स्ट बोला है bacterial and fungal enzyme degraded Detritus into simpler inorganic substance. उसके बाद बैक्टीरिया और फंजाई के हाइड्रोलाइटिक एंजाइम उस डेड ऑर्गेनिक या जो फ्रेगमेंटेड पार्टिकल्स है उनके ऊपर क्या किया जाता है, सिक्रेट किया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि वो डेड ऑर्गेनिक मैटर किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, सिंपल इनऑर्गेनिक कंटेंट में। और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, कैटाबॉलिज्म। ठीक है, नेक्स्ट बोला है it is important to note that all the above step in decomposition operate simultaneous on the detritus. Very important. क्या बोल रहा है कि ऊपर जितनी भी तीनों स्टेप देखी आपने, कौन कौन सी, फ्रेगमेंटेशन, लीचिंग और कैटाबॉलिज्म, सारी की सारी साइमल्टेनियस चलती है, यानी एक साथ साथ चलती है। फिर बोल रहा है humification and mineralisation occur during decomposition in the soil. जो ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन है वो कहाँ मिलेगा आपको, सॉइल के अंदर। सबसे पहले हम देखेंगे व्हाट इज ह्यूमिफिकेशन। तो humification lead to accumulation of a dark coloured amorphous substance called humus. यानी ह्यूमिफिकेशन क्या है कि सोइल के अंदर एक डार्क कलर का एमॉर्फस मटेरियल <clears throat> या सब्सटेंस को इकट्ठा करना क्या है, ह्यूमस है। नेक्स्ट बोला humus that is highly resistant to microbial action. ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इजीली माइक्रोब से डिग्रेड नहीं होता, तो माइक्रोबियल क्या होता है, ये रेजिस्टेंट होता है। नेक्स्ट बोला है undergoes decomposition at an extremely slow rate, यानी इसका जो ह्यूमस का जो डीकम्पोजिशन होगा वो बहुत ही स्लो। मैं आपको फिर सिंपल चीज में बताता हूँ कि ह्यूमस क्या होता है। ह्यूमस एक ऐसा एमॉर्फस मटेरियल है जिसका इजीली डीकम्पोजिशन नहीं होता, इजीली इनऑर्गेनिक कंटेंट में कन्वर्ट नहीं होता, तो वो कुछ टाइम तक सोइल के अंदर क्या रहता है, डिपॉजिट रहता है, है ना। वो माइक्रोबियल रेजिस्टेंट है, यानी इसके ऊपर इजीली माइक्रोब्स अटैक नहीं कर सकते, लेकिन अटैक करेंगे तो डीकम्पोजिशन की रेट फास्ट होनी चाहिए या स्लो होनी चाहिए, तो डीकम्पोजिशन की रेट क्या होती है, हमेशा स्लो होती है। ठीक है, next, being colloidal in nature. Nature में कैसा होगा ये, कोलोइडल होगा, एमोर्फस होगा, डार्क कलर का होगा, है ना। Being colloidal in nature it serve as an reservoir of nutrient. हाँ, इसमें लॉन्ग टाइम, लॉन्ग टाइम तक क्या रहेंगे, न्यूट्रिएंट रिजर्व रहेंगे, तो इसको क्या बोलोगे, reservoir of nutrients. The humus is further degraded by some microbes and release inorganic nutrient occur by the process is known mineralization. जो ह्यूमस प्रेजेंट है वो ह्यूमस क्या हो रहा है, वो ह्यूमस बाद में किसकी एक्टिविटी के द्वारा, माइक्रोबियल एक्टिविटी के द्वारा उसको धीरे-धीरे इनऑर्गेनिक कंटेंट में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो उस प्रोसेस को हम क्या बोल रहे हैं, मिनरलाइजेशन। नेक्स्ट बोल रहा है decomposition is largely an oxygen requiring process, यानी हमेशा एरोबिक कंडीशन में होगा। तो क्या डीकम्पोजिशन के लिए हमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होगी? बिल्कुल हमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। फिर बोल रहा है the rate of decomposition is controlled by chemical composition of detritus and climatic factor. यहां पर हम बात करें कि डीकम्पोजिशन को अफेक्ट करने वाले फैक्टर, तो पहला फैक्टर है केमिकल कंपोजिशन ऑफ डेट्राइटस और सेकंड है climatic factor. Climatic factor like temperature, oxygen, है ना, लाइट, ये सारे। देखो क्या क्या है। In a particular climatic condition decomposition rate is slower, slower if detritus is, is rich in lignin, chitin and quicker. यानी कहने का मतलब क्या है कि सारी क्लाइमेटिक कंडीशन फेवरेबल है, लेकिन अगर डेट्राइटस के अंदर कौन-कौन प्रेजेंट है, लिग्निन, काइटिन और क्विकर्स प्रेजेंट है, तो जो डीकम्पोजिशन की रेट है वो हमेशा क्या रहेगी, स्लो रहेगी। If detritus is rich in nitrogen and water soluble substance like sugar, लेकिन अगर उसमें क्या-क्या प्रेजेंट है, nitrogen, water soluble substance like sugar वगैरह प्रेजेंट है, तो जो डीकम्पोजिशन की रेट है वो क्या हो जाएगी, बहुत फास्ट हो जाएगी। फिर बोल रहा है temperature, temperature and soil moisture are most important climatic factor that regulate decomposition through their effect on the activities of soil microbes. उसके अलावा क्लाइमेटिक फैक्टर कौन है, एक तो सॉइल की मॉइस्चर कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, दूसरा टेम्परेचर लगभग, आ, 25 डिग्री के आसपास होना चाहिए, तो जो डीकम्पोजिशन की रेट है वो क्या होनी होगी, फास्ट। लेकिन जब हम उससे ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ा देते हैं या उस 25 से कम कर देते हैं तो डीकम्पोजिशन की रेट भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। नेक्स्ट बोल रहा है warm and moist environment favour decomposition where low temperature and anaerobic inhibit decomposition resulting in build up organic material. क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि गर्म यानी वार्म एरिया या मॉइस्ट इन्वायरमेंट जहां पर बहुत ज्यादा नमी हो, है ना, मॉइस्ट इन्वायरमेंट फेवर डीकम्पोजिशन, जो डीकम्पोजिशन को क्या करते हैं, फेवर करते हैं, उस कंडीशन में ज्यादा होता है। जबकि कौन, लो टेम्परेचर और एनएरोबिक कंडीशन, अगर टेम्परेचर कम है और ऑक्सीजन एब्सेंट है तो डीकम्पोजिशन क्या होगा, अफेक्ट होगा, वहां पर डीकम्पोजिशन की रेट क्या हो जानी है, स्लो हो जानी है। अब देखो इससे रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं वही हम बात करते हैं।
देखो ये बोला है detritus breakdown, detritus into smaller particle, this process is called. मैंने बोला था कि कॉम्प्लेक्स डेड ऑर्गेनिक मैटर के स्मॉल पार्टिकल कौन करता है, अर्थवॉर्म करता है। तो अर्थवॉर्म करता है तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, फ्रेगमेंटेशन, या हम इसको खंडन बोलते हैं। तो ये क्या हो गया, फ्रेगमेंटेशन, या इसको हम खंडन बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। क्या बोला, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है डेट्रीवोरस परफॉर्म फ्रेगमेंटेशन। अभी मैंने बोला था डेट्रीवोरस कौन है, अर्थवॉर्म, और अर्थवॉर्म फ्रेगमेंटेशन का काम करता है, यानी statement number 1 is correct. Second बोल रहा है the humus is further degraded by some microbes during mineralisation. बिल्कुल सही बात है, लास्ट लाइन अभी पढ़ी थी कि ह्यूमस फर्दर क्या होता है, डिग्रेड होता है किसमें, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में, किसके थ्रू, माइक्रोब्स के थ्रू, जिस प्रोसेस को हम बोलते हैं मिनरलाइजेशन। बिल्कुल सही बात है, यानी बी स्टेटमेंट भी क्या हो गया, करेक्ट। फिर बोल रहा है water soluble inorganic nutrient go down into the soil and get precipitated by a process called leaching. बिल्कुल सही बात है। क्या होता है लीचिंग के अंदर इनऑर्गेनिक जो वाटर सोल्यूबल जो कंटेंट है, मिनरल्स है, वो सारे के सारे सॉइल के अंदर बैठ जाते हैं और बाद में क्या हो, किस फॉर्म में प्रेसिपिटेट हो जाते हैं, अनअवेलेबल सॉल्ट की फॉर्म में। तो ए भी करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है। डी क्या बोल रहा है, the detritus food chain being with living organism. अब देखो दो टाइप की फूड चेन है, एक ग्रेजिंग फूड चेन, दूसरी डेट्राइटस फूड चेन। अगर किसी लिविंग या प्रोड्यूसर से कोई फूड चेन स्टार्ट हो रही है तो, तो हम बोलते हैं उसको ग्रेजिंग फूड चेन। लेकिन अगर डेड ऑर्गेनिक मैटर से कोई फूड चेन स्टार्ट हो रही है, जैसे like dead organic matter, dead organic matter को कंज्यूम करेगा अर्थवॉर्म, अर्थवॉर्म को स्पेरो, तो अगर ऐसे कोई फूड चेन चल रही है तो हम उसको बोलते हैं डेट्राइटस फूड चेन। तो ये बोला है कि जो डेट्राइटस फूड चेन होती है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट होती है, नहीं लिविंग से नहीं, डेड ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट होती है या डेड ऑर्गेनिक मैटर से स्टार्ट होती है। फिर बोला earthworm break down detritus into smaller particle by process is called catabolism. नहीं नहीं, अर्थवॉर्म कॉम्प्लेक्स जो ऑर्गेनिक मैटर है उसको सिंपलर ऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट करता है, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोले थे, फ्रेगमेंटेशन बोले थे, कैटाबॉलिज्म नहीं। तो कौन कौन से सही है, ए बी सी, ये तीन करेक्ट है और ई, डी और ई क्या है, इनकरेक्ट। तो फोर्थ ऑप्शन जाएगा ए बी सी, है ना। यहाँ बोल, बोल रहा है अपर्दाहारी यानी कौन, अर्थवॉर्म, कणों का खंडित करते हैं, बिल्कुल सही बात है। फिर बोला कुछ सूक्ष्म जीवाणुओं द्वारा ह्यूमस और अधिक अपघटित होती है जिसे खनिजीकरण कहा जाता है, ठीक है, मिनरलाइजेशन बोलते हैं हम। जल घुलनशील अकार्बनिक पोषक मृदा के नीचे चले जाते हैं और अवक्षेपित हो जाते हैं, यानी क्या हो जाते हैं, वहां पर प्रेसिपिटेट हो जाते हैं, जिसे निक्षालन कहा जाता है। ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। अप्रद खाद्य श्रृंखला जीवित जीवों से आरंभ होती है, नहीं, जीवित जीवों से नहीं, मृत कार्बनिक पदार्थों से। केंचुआ अपरदक को खंडित कर छोटे-छोटे कणों में बदलता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उसे अपचयन ना बोलकर उसको हम क्या बोलते हैं, खंडन बोलते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट बोला गिवन बिलो टू स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट दे रखा है, स्टेटमेंट 1 और 2, उसके बारे में बात करते हैं। क्या बोला, decomposition is a process in which the detritus is degraded into simpler substance by microbes. बिल्कुल सही बात है कि जहां पर डेड ऑर्गेनिक मैटर या डेट्राइटस सिंपल जो मैटर है या मिनरल्स है उनके अंदर कन्वर्ट होता है, किसकी हेल्प से, माइक्रोब्स की हेल्प से होता है। तो हाँ, स्टेटमेंट नंबर 1 करेक्ट है। दूसरा बोल रहा है कि decomposition is faster if the detritus is rich in lignin and chitin. ये बोल रहा है कि जो डीकम्पोजिशन की रेट है वो फास्ट होगी अगर डेट्राइटस के अंदर लिग्निन और काइटिन है। नहीं, आपने अभी थोड़ी देर पहले देखा था कि अगर लिग्निन और काइटिन या क्विकर्स ये अगर प्रेजेंट है तो डीकम्पोजिशन की रेट क्या हो जाती है, स्लो। लेकिन अगर नाइट्रोजन या वाटर सोल्यूबल शुगर प्रेजेंट है तो डीकम्पोजिशन की रेट क्या हो जाती है, फास्ट। तो यहाँ पर बोल रहा है कि लिग्निन और काइटिन की वजह से जो डीकम्पोजिशन की रेट है वो फास्ट हो जाती है, बिल्कुल गलत। तो स्टेटमेंट 1 करेक्ट है और स्टेटमेंट 2 क्या है, इनकरेक्ट है। यहाँ पे देख लो, अपघटन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सूक्ष्म जीवों द्वारा अपरदक को सरल पदार्थों में अपघटित किया जाता है, सही बात है। यदि अपरदक में लिग्निन और काइटिन की प्रचुरता है तब अपघटन तीव्र गति से होता है, नहीं नहीं, कैसा होगा, स्लो रेट से होगा। स्टेटमेंट 1 करेक्ट, स्टेटमेंट 2 क्या होगा, इनकरेक्ट। तो statement 1 is correct but statement 2 incorrect. Next question है, the amount of nutrient such as carbon, nitrogen, phosphorus and calcium present in the soil at any given time is referred as. देखो दो चीज होती है, एक होता है स्टैंडिंग क्रॉप और एक होता है स्टैंडिंग स्टेट। क्या होता है, एक होता है स्टैंडिंग क्रॉप और दूसरा होता है स्टैंडिंग स्टेट। क्या क्या चीज है, सबसे पहले अपन स्टैंडिंग क्रॉप की बात करते हैं कि किसी ट्रॉपिक लेवल पे, किसी ट्रॉपिक लेवल पे एक यूनिट टाइम में प्रेजेंट जो लिविंग ऑर्गेनिक मैटर या जो बायोमास है उसको हम बोलते हैं स्टैंडिंग क्रॉप। यानी किसी ट्रॉपिक लेवल पे जितना बायोमास प्रेजेंट है इस किसी पर्टिकुलर एरिया में या पर्टिकुलर टाइम में, वही क्या है, स्टैंडिंग क्रॉप है। स्टैंडिंग स्टेट जस्ट इसका क्या है, अपोजिट। क्या कि किसी पर्टिकुलर एरिया में प्रेजेंट इनऑर्गेनिक कंटेंट या इनऑर्गेनिक जो मिनरल्स है उनकी अमाउंट क्या कहलाती है, स्टैंडिंग स्टेट। तो यहां पर दे रखा है स्टैंडिंग क्रॉप नहीं, क्लाइमेक्स नहीं, क्लाइमेक्स कम्युनिटी नहीं, क्या बोलते हैं अपन इसको, स्टैंडिंग स्टेट। स्टैंडिंग स्टेट क्या है कि इन, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट, तो ये क्या है, कार्बन, नाइट्रोजन, फास्फोरस, ये कैल्शियम, सारे के सारे क्या है, इनऑर्गेनिक। तो इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट किसी पर्टिकुलर एरिया या किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में प्रेजेंट है तो उसको हम बोलते हैं स्टैंडिंग स्टेट, ना कि स्टैंडिंग क्रॉप। स्टैंडिंग क्रॉप हमेशा लिविंग या बायोमास के लिए यूज की जाती है। <clears throat> नेक्स्ट बोला है which of the following ecological pyramid is generally inverted. Pyramid के रेस्पेक्ट में बात करते हैं। देखो देखो जब पिरामिड के रेस्पेक्ट में बात करेंगे अपन, इकोलॉजिकल पिरामिड है क्या, उसके बारे में कंप्लीट अपन स्टडी करते हैं। हालांकि क्वेश्चन एक दो मिलेगा आपको, ज्यादा नहीं मिल रहा। ये बोला ecological pyramid, you must be familiar with the shape of pyramid. Pyramid के शेप से आप फेमिलियर है। The base of pyramid is broad, जो बेस होता है वो क्या होता है, broad, and it's narrow toward the apex. धीरे धीरे ऊपर की तरफ क्या होता जाता है, नेरो होता जाता है। One get a similar shape whether you express the food और एनर्जी रिलेशनशिप बिटवीन organism, जिसमें आप क्या कर सकते हो, फूड और एनर्जी के रिलेशनशिप को डिफाइन कर सकते हो organism at a different trophic level पे। फिर बोला this relationship is expressed in term, in term of number, biomass and energy. ये किस फॉर्म में आप एक्सप्रेस कर, कर सकते हो, तीन फॉर्म में। किसमें, नंबर, बायोमास और एनर्जी के फॉर्म में आप, अ, पिरामिड को आप एक्सप्रेस कर सकते हो। The base of each pyramid represent the producer. ये चीज इंपॉर्टेंट है कि कोई भी पिरामिड हो उसका बेस कौन रिप्रेजेंट करेगा, प्रोड्यूसर। नेक्स्ट बोल रहा है और फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल, और प्रोड्यूसर को हम क्या बोलते हैं, first trophic level. While the apex represent tertiary और टॉप लेवल ऑफ कंज्यूमर। यानी पिरामिड यहां से स्टार्ट हुआ तो इसका बेस तो कौन बना रहा है, प्रोड्यूसर बना रहे हैं, फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल। धीरे धीरे ऊपर गया तो इसका अपेक्स वाला पार्ट कौन बना रहा है, कंज्यूमर या टॉप कंज्यूमर बोल सकते हैं हम। The three type of ecological pyramid that are usually studied, तीन टाइप के इकोलॉजिकल पिरामिड देखेंगे। Number one pyramid of number, pyramid of biomass and pyramid of energy. आपको डिटेल में देखना है। देखो यहां पे क्या दे रहा है, ट्रॉपिक लेवल दे रखा है। ये प्रोड्यूसर है, ये प्राइमरी कंज्यूमर है, ये सेकेंडरी कंज्यूमर है, ये टर्सरी कंज्यूमर है। ठीक है, ये बोल रहा है pyramid of number in grassland ecosystem only three top carnivorous are supported in a ecosystem based on production of nearly six million plant. यानी अगर अपन ग्रासलैंड की बात करें तो ग्रासलैंड में अगर लगभग सिक्स मिलियन ग्रासेस है तो आगे वाले ये जो लेवल है ये सपोर्ट कर सकता है या सबको प्रॉपर एनर्जी मिल सकती है। तो यहाँ पर प्रोड्यूसर, ये देखो बेस कौन बना रहा है, प्रोड्यूसर बना रहा है, तो क्या प्रोड्यूसर के नंबर ज्यादा है? फिर अगर अपन बात करें हर्बीवोरस, तो हर्बीवोरस थोड़े से क्या हो गए इससे कम। फिर अगर अपन बात करें सेकेंडरी कंज्यूमर, तो सेकेंडरी कंज्यूमर और कम और टॉप कंज्यूमर और कम। तो क्या धीरे धीरे पिरामिड क्या होता जा रहा है, ऊपर की तरफ छोटा होता जा रहा है या नेरो होता जा रहा है, तो इसको हम बोलते हैं अपराइट पिरामिड। तो ग्रासलैंड में नंबर का पिरामिड हमेशा क्या मिलेगा आपको, अपराइट मिलेगा। फिर बोल रहा है ये देखो, pyramid of biomass on a sharp decrease in biomass at high trophic level. अगर हम बायोमास की बात करें, और बायोमास हमेशा ड्राई वेट लेते हैं, यानी जब वाटर को रिमूव कर दिया जाता है बचा हुआ पार्ट, तो pyramid of biomass so sharp decrease in biomass high trophic level. तो अगर हम बात करें तो प्रोड्यूसर का बायोमास क्या है, ज्यादा, हर्बीवोरस का कम, आगे सेकंड कंज्यूमर का और कम और टॉप कंज्यूमर का और कम। तो ये भी पिरामिड का जो <clears throat> बायोमास का पिरामिड है वो भी कैसा बन रहा है, अपराइट बन रहा है। किसके लिए, ग्रासलैंड के लिए। हमेशा ध्यान रखना किस फॉर्म में यूज करोगे आप, ड्राई वेट की फॉर्म में।
देखो ये क्या बोल रहा है, inverted pyramid of biomass, small standing crop of phytoplankton supported large standing crop of zooplankton. देखो अगर आप किसी पॉन्ड या ओशियन की बात करोगे तो वहां पर प्रोड्यूसर होते हैं फाइटोप्लैंक्टन, और फाइटोप्लैंक्टन क्या करते हैं, <clears throat> अगर बायोमास की बात करें तो फाइटोप्लैंक्टन का बायोमास कम होगा किसके कंपैरिजन में, जूप्लैंक्टन का। तो क्या यहाँ पर पिरामिड अपराइट बन रहा है या इन्वर्टेड? तो हमेशा पॉन्ड Ecosystem के लिए बायोमास का जो पिरामिड होता है वो कैसा देखने को मिलता है आपको, इन्वर्टेड देखने को मिलता है। ये पिरामिड है आपका एनर्जी का। एनर्जी का पिरामिड आइडियली या अपन बोल सकते हैं ऑलवेज कैसा मिलेगा आपको, अपराइट। क्यों? क्योंकि लिंडमान का 10% लो एनर्जी का क्या बोलता है कि हर ट्रॉपिक लेवल में जाने पे ओनली 10% एनर्जी ट्रांसफर होती है, 90% एनर्जी क्या हो जाती है, लॉस हो जाती है। ठीक है, तो क्या बोल रहा है अपन बात ही कर लेते हैं। Any calculation of energy content, biomass और number has to include all organism at that trophic level. No generalization we make will be true if we take only few individual at any trophic level into account. अपन कुछ एनिमल नहीं लेना, अपने को पूरा वहां की पूरी कम्युनिटी की बात करनी है। ठीक है, नेक्स्ट बोल रहा है also a given organism may occupy more than one trophic level simultaneous. कुछ ऐसे organism होते हैं जो एक से ज्यादा ट्रॉपिक लेवल को ऑक्यूपाई करते हैं, जैसे स्पेरो की बात करते हैं तो स्पेरो सीड खाती है तो, तो वो हर्बीवोरस है, लेकिन जब वो इंसेक्ट खाती है तो वो किस में कन्वर्ट हो जाती है, प्राइमरी कार्निवोरस या सेकेंडरी कंज्यूमर में कन्वर्ट हो जाती है। One must remember that the trophic level represent a functional level, not a species as such. वो सिर्फ एक स्पीसीज को रिप्रेजेंट नहीं करता, ट्रॉपिक लेवल में कितनी भी स्पीसीज हो सकती है। A given species may occupy more than one trophic level in the same ecosystem at same time, for example sparrow. अगर एक स्पीसीज की बात करें तो एक स्पीसीज एक ही टाइम में एक ही Ecosystem एक से ज्यादा ट्रॉपिक लेवल को क्या कर सकती है, ऑक्यूपाई कर सकती है। जैसे स्पेरो क्या है, primary consumer, when it's when it's seed. Can you work out how many trophic level human being function at food chain? Human कितने, अगर ह्यूमन क्या है, <clears throat> ह्यूमन वेजिटेबल्स खा रहा है तो हर्बीवोरस है, अगर ह्यूमन क्या कर रहा है, चिकन वगैरह खा रहा है तो वो क्या हो गया, कार्निवोरस हो गया। ठीक है, नेक्स्ट बोला in most ecosystem all the pyramid of number of energy and biomass are upright. Mostly in most ecosystem में एनर्जी का पिरामिड हो, चाहे बायोमास का पिरामिड हो, चाहे नंबर का पिरामिड हो, आपको कैसे मिलेंगे, अपराइट मिलेंगे। लेकिन कुछ एक्सेप्शन है। क्या बोला देखो, producer are more in number and biomass than herbivorous.
अगर हम प्रोड्यूसर की बात करें तो प्रोड्यूसर का नंबर और बायोमास हर्बीवोरस के नंबर और बायोमास के कंपैरिजन में क्या होगा, ज्यादा। And herbivorous are more in number and biomass than carnivorous, यानी हर्बीवोरस का नंबर कार्निवोरस के कंपैरिजन में ज्यादा होगा, हर्बीवोरस का बायोमास कार्निवोरस के कंपैरिजन में क्या होगा, ज्यादा होगा। Also energy at lower trophic level is always more than high trophic level, यानी अगर हम बात करें एनर्जी की तो लोअर ट्रॉपिक लेवल यानी प्रोड्यूसर में एनर्जी ज्यादा होगी किसके कंपैरिजन में, ऊपर वाले ट्रॉपिक लेवल में। Next, there are exception to this generalisation, कुछ एक्सेप्शन भी है, ध्यान रखना। If you were to count the number of insect feeding on big tree, what kind of pyramid would you get? देखो सबसे पहले बात करते हैं, ये बोल रहा है कि अगर कुछ इंसेक्ट किसके ऊपर, ट्री के ऊपर, तो ये सिंगल ट्री है, ये कौन है, एक ट्री है। अगर इस ट्री के ऊपर बहुत सारे इंसेक्ट हैं तो क्या इंसेक्ट के नंबर ट्री के कंपैरिजन में क्या हो गए, ज्यादा हो गए। अगर हम बात करें कि इसके ऊपर जो बर्ड्स है तो बर्ड्स के नंबर इंसेक्ट के कंपैरिजन में क्या देखने को मिलेंगे आपको, कम देखने को मिलेंगे, यानी ऐसे बर्ड्स जो इंसेक्ट को ईट करते हैं। तो ये आपको पिरामिड ना तो अपराइट मिला ना आपको इन्वर्टेड मिला, कैसा मिल गया आपको, स्पिंडल शेप का मिल गया। तो क्या बोल रहा है, now get now add an estimate of number of small birds depending on insect as also the number of larger bird eating the smaller, draw the shape. ये हो गया, अपन ने कर लिया। Next, pyramid of energy always upright. Energy का पिरामिड ऑलवेज क्या मिलेगा आपको, upright, can never be inverted because when energy flow from particle particular trophic level to next trophic level some energy is always lost as heat each step. जब एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे स्टेप में जाते हैं तो 90% एनर्जी क्या हो जाती है, लॉस हो जाती है। Each bar in the energy pyramid indicate the amount of energy present each trophic level in a given time और in annually per unit area. जो भी पिरामिड में दे रखा है वो क्या बता रहा है, एक पर्टिकुलर एनर्जी को बता रहा है पर यूनिट एरिया के अंदर। नेक्स्ट बोल रहा है however there are certain limitation. देखो इकोलॉजिकल पिरामिड की कुछ लिमिटेशंस है, सच एज नंबर 1 लिमिटेशन है it does not take into account the same species belonging to और मोर ट्रॉपिक लेवल। हमने पिरामिड बनाया लेकिन अपन ने कहीं पे भी ये मेंशन नहीं किया कि एक स्पीसीज एक से ज्यादा ट्रॉपिक लेवल में ऑक्यूपाई कर रही है। दूसरा बोल रहा है it assume simple food chain. दूसरी लिमिटेशन क्या है, ये सिर्फ सिंपल फूड चेन को रिप्रेजेंट कर रहा है ना कि फूड वेब को। तो क्या बोल रहा है, it assume a simple food chain something that almost never exist. एक सिंगल फूड चेन कभी भी नेचर में एग्जिस्ट नहीं करती, आपको कॉम्प्लेक्स फूड चेन ही देखने को, फूड वेब ही देखने को मिलेगी।
It does not accommodate a food web, तो ये फूड चेन को रिप्रेजेंट करता है, फूड वेब को रिप्रेजेंट नहीं करता, तो ये सेकंड इसकी लिमिटेशन। मोर एवर थर्ड क्या है लिमिटेशन कि saprophytes are not given any place in ecological pyramid even those they play vital role in the ecosystem. Decomposer बहुत ज़्यादा रोल प्ले करते हैं, लेकिन फिर भी डीकम्पोजर या सेप्रोफाइट्स को अपन ने कहीं पे भी पिरामिड के अंदर नहीं देखा। क्यों? क्योंकि पिरामिड का बेस तो प्रोड्यूसर बना रहा है, ऊपर कौन है? टॉप कंज्यूमर। कहीं पे भी डीकम्पोजिशन या डीकम्पोजर की बात नहीं हुई। जब डीकम्पोजर की बात नहीं हुई है यहाँ पर, तो ये इसकी क्या होगी? लिमिटेशन। तो तीन लिमिटेशन है। पहली लिमिटेशन, इसने कहीं पे भी ये मेंशन नहीं किया कि एक स्पीसीज एक से ज़्यादा ट्रॉपिक लेवल को क्या कर रही है, ऑक्यूपाई कर रही है। तीसरा, इसने सिंपल फूड चेन को रिप्रेजेंट कर दिया जो कभी भी एग्जिस्ट नहीं करती। इसको क्या करना चाहिए था, फूड वेब को <clears throat> मेंशन करना चाहिए था। तीसरा लिमिटेशन क्या है इसका कि इसने कहीं पे भी डीकम्पोजर की बात नहीं कर रही, जो कि मोस्ट <clears throat> इंपॉर्टेंट फैक्टर है एक Ecosystem के लिए। देखो क्वेश्चन क्या है, which of the following ecological pyramid is generally inverted, कि कौन सा पिरामिड जनरली आपको इन्वर्टेड देखने को मिलेगा। तो हमने एक ही देखा था कि पॉन्ड के अंदर जो बायोमास का पिरामिड है वो जनरली आपको कैसा देखने को मिलेगा, इन्वर्टेड। पहला बोल रहा है pyramid of biomass in forest, forest में बायोमास का पिरामिड इन्वर्टेड नहीं होता, कैसा होता है, अपराइट होता है। Pyramid of biomass in an aquatic ecosystem, बिल्कुल सही बात है, एक्वेटिक Ecosystem में पिरामिड कैसा हो सकता है, इन्वर्टेड हो सकता है बायोमास का। फिर वो pyramid of number of grassland, नहीं, ग्रासलैंड में अपराइट होता है। पिरामिड ऑफ एनर्जी तो ऑलवेज कैसा होगा, अपराइट। तो एक वन में जैव भार का पिरामिड सीधा होगा, एक समुद्र में जैव भार का पिरामिड उल्टा होगा, इन्वर्टेड होगा। घास भूमि में संख्या का पिरामिड अपराइट होगा, ऊर्जा का पिरामिड भी कैसा होगा, अपराइट होगा। तो इन्वर्टेड आपको सिर्फ और सिर्फ क्या देखने को मिलेगा, एक ही देखने को मिलेगा। ठीक है, थैंक यू। हेलो बच्चों, आज हम बायोलॉजी की टेंथ यूनिट का third chapter biodiversity and conservation के पिछले पाँच सालों के PYQs देखेंगे अपन। साथ ही हम <clears throat> क्या करेंगे, उनको ncert के रेफरेंस के साथ हम एक्सप्लेन करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन कौन से पार्ट से आया है। ठीक है, जब हम ये देखते हैं तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट topics हैं जहाँ से बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसके बारे में हम आज देखते हैं। तो हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, according to Robert May the global species diversity is about, यानी रॉबर्ट मे के अकॉर्डिंग जो ग्लोबल Biodiversity है वो कितनी है, तो उसके बारे में अपने को ncert में दे रखा है, अलग-अलग साइंटिस्ट IUCN के अकॉर्डिंग, रॉबर्ट मे के अकॉर्डिंग, तो उसके बारे में अपन देखते हैं। तो यहाँ पे दे रखा है how many species are there on earth and how many in India, पूरे अर्थ पे कितनी है और इंडिया के अंदर कितनी है उसके बारे में। तो देखो पहले क्या बोल रहा है, बोल रहा है <clears throat> since their publish recorded of all the species discovered and named, we know how many species in all have been recorded so far. But it is not easy to answer the question of how many species there are on earth. देखो अभी तक अपने पास रिकॉर्डेड है वो लिमिटेड है, लेकिन अभी तक अपने को कंप्लीट ये पता नहीं है कि पूरे अर्थ के ऊपर कितनी स्पीसीज हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, according to the International Union for Conservation, क्या बोल रहा है, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, यानी आईयूसीएन की जो 2004 के डाटा है उसके अकॉर्डिंग बोल रहा है the total number of plant and animal species described so far is slightly more than 1.5 million, यानी आईयूसीएन के अकॉर्डिंग कितनी है, मोर देन 1.5 मिलियन है कंप्लीट अर्थ के ऊपर, ठीक है। But we have no clear idea of how many species are yet to be discovered and described. अभी तक अपने को कोई क्लियर आइडिया नहीं है कि अभी तक कितनी स्पीसीज अभी डिस्कवर होना बाकी है या उनका डिस्क्रिप्शन होना बाकी है। Estimate vary widely and many of them are only educated guesses. सारे के सारे क्या है, एजुकेटेड या जो साइंटिस्ट है उनके गेसेस किए हुए हैं। For many taxonomic group species inventories are more complete in temperate than in tropical countries. अगर हम बात करें तो मोर, अगर दो अपन टेम्परेट कंट्री और ट्रॉपिकल कंट्री की बात करें तो टेम्परेट कंट्री में ऑलमोस्ट स्पीसीज डिस्कवर्ड हो चुकी है, लेकिन ट्रॉपिकल कंट्री में बहुत सारी स्पीसीज बाकी है। इसका रीज़न क्योंकि टेम्परेट में स्पीसीज डाइवर्सिटी कम है तो उसको फाइंड आउट करना ईजी है, जबकि ट्रॉपिकल में बहुत ज़्यादा Biodiversity होने के कारण उसको ईजिली फाइंड आउट करना पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट बोल रहा है tropical, considering that an overwhelming large portion of the species waiting to be discovered are in the tropics. अगर अपन ट्रॉपिक्स की बात करें, ट्रॉपिक लेवल की बात करें तो बहुत सारे नंबर में स्पीसीज क्या वेटिंग कर रही है डिस्कवर होने की। नेक्स्ट बोला है biologist make statistically comparison of temperate tropical species richness of an exhaustively studies group of insect and extrapolate this ratio to other group of animal and plant to come up with the gross estimate of the total number of species on earth. बहुत सारे साइंटिस्ट ऐसे थे जिन्होंने क्या करा है, एक टेम्परेट और ट्रॉपिकल के अंदर इंसेक्ट की स्पीसीज, प्लांट की स्पीसीज, उनके बीच में बहुत सारा कंपैरिजन किया जो अपने को आगे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बोल रहा है some extreme estimate range from 20 to 50 million, जो रेंज क्या है 20 से 50 मिलियन तक की रेंज है, but a more conservative and scientifically sound estimate made by Robert May, किसके according, Robert May place the global species diversity at about 7 million, यानी रॉबर्ट मे के अकॉर्डिंग जो स्पीसीज डाइवर्सिटी है वो कितनी है, 7 मिलियन। यही अपना क्वेश्चन था। देखो क्वेश्चन क्या बोला, according to Robert May the global species diversity is about, कितनी होगी? 7 मिलियन। तो ये हो गई स्पीसीज कितनी? 7 मिलियन, है ना। यहाँ पर भी ये बोल रॉबर्ट मे के अनुसार विश्व में जाति विविधता लगभग कितनी है? 7 मिलियन के, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है which of following is the most important cause for animal and plant being driven to extinction. अब एक्सटिंक्शन क्या है कि भाई मेन कौन कौन से एक्सटिंक्शन है जो स्पीसीज डाइवर्सिटी को क्या कर रहा है, कंटिन्यूअसली लॉस कर रहा है। देखते हैं, देखो लॉस ऑफ Biodiversity में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको दे रखे हैं। देखो कॉज ऑफ Biodiversity लॉस, इसके बारे में इससे कम से कम 4 क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। क्या बोल रहा है, cause of biodiversity loss, main ऐसे कौन से रीजन है जिसकी वजह से Biodiversity कंटिन्यूस क्या हो रही है, लॉस हो रही है। ये बोल रहा है the accelerated rate of species extinction that the world is facing now are largely due to human activities. Main जो इंपॉर्टेंट या जो मेन Biodiversity कोज कर रहा है वो कौन कर रहा है, ह्यूमन कोज कर रहा है। There are 4 major cause, कितने कोज है टोटल? 4 कोज, जिसको हम बोलते हैं the evil quartet is the sobriquet use to describe them. इनको यूज करने के बेसिस पे अपन इसको क्या बोलते हैं, द इविल क्वार्टेट। अब देखो क्या है इविल क्वार्टेट। सबसे पहला जो हैबिटेट, जो Biodiversity लॉस है वो क्या है, habit, habitat loss and fragmentation. पहला जो मेन कॉज है वो क्या है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। देखो this is the most important cause driving animal and plant to extinction. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो कौन है, habit loss and fragmentation. Next was the most dramatic example of habitat loss come from tropical rainforest. सबसे ज्यादा जो आपको ड्रामेटिक एग्जांपल्स देखने को मिलते हैं वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। ये बोला है once, once covering more than 14% of the earth land surface. अगर अपन ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की बात करें तो एक टाइम था जब कितने परसेंट कवर कर रहे थे, 14% सरफेस कवर कर रहे थे लैंड का। These rain forest now cover no more than 6%, जो आज 6% से भी ज़्यादा कवर नहीं कर रही, यानी 6% से कम है, यानी 14% से 6% तक आ चुके हैं, यानी बहुत ज़्यादा रेन फॉरेस्ट को क्या कर दिया गया, <coughs> फ्रेगमेंट कर दिया गया या उसका हैबिटेट लॉस कर दिया गया। They are being destroyed fast, जो अभी भी बहुत ही फास्टली क्या किए जा रहे हैं, डिस्ट्रॉय किए जा रहे हैं। By the time you finish reading this chapter, hundred, sorry, thousand more hectare of rain forest would, would have been lost. जब तक आप चैप्टर खत्म करोगे तब तक 1000 हेक्टर जो फॉरेस्ट है वो क्या कर चुके होंगे, खत्म कर चुके होंगे। द अमेज़न रेन फॉरेस्ट, जो मेन कौन सा है, Amazon rain forest. The Amazon rain forest it is so huge that it is called the lungs of planet, जिसको हम लंग्स ऑफ प्लेनेट है ना कहते हैं।
Harboring probably million of species is being cut and cleared for cultivating soybean और for <coughs> conversion to grassland for raising beef cattles. अगर हम किसकी बात करें, अमेज़न रेन फॉरेस्ट की बात करें, जिसको लंग्स ऑफ प्लेनेट बोलते हैं, वहाँ की मिलियन स्पीसीज को कट और क्लियर कर चुके हैं। किसके लिए? एक तो सोयाबीन के कल्टीवेशन के लिए, दूसरा किसके लिए, जो अपने बीफ कैटल्स हैं उनके रेजिंग के लिए, ग्रेजिंग के लिए, यानी उसको ग्रासलैंड में कन्वर्ट कर दिया गया है। नेक्स्ट देखो क्या बोल रहा है, beside total loss, beside total loss the degradation of many habitat by pollution, बहुत सारी क्या है इसके अलावा पॉल्यूशन से डिग्रेड कर दिया गया। Also threatens and survival of many species when large habit habitats are broken up into small fragment due to various human activities, mammal and birds, mammals and birds requiring large territory and certain animals with migratory habit, habits are badly affected, leading to population decline. देखो एक होता है, एक तो हैबिटाट लॉस करना, दूसरा क्या है कि एक बड़े फॉरेस्ट में फ्रेगमेंटेशन कर दिया, यानी एक फॉरेस्ट को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो या तो मैमल्स है या बर्ड्स है जो माइग्रेट करते हैं वो माइग्रेशन नहीं कर पाते, तो एक लिमिटेड एरिया में वो क्या हो जाते हैं, सीमित हो जाते हैं, जिसकी वजह से मोस्ट ऑफ जो population है वो डिक्लाइन हो, हो रही है। ठीक है, अब नेक्स्ट बोल रहा है ओवर एक्सप्लॉयटेशन। पहला इंपॉर्टेंट क्या होगा, habit loss and sorry habitat loss and fragmentation. दूसरा क्या है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन। ओवर एक्सप्लॉयटेशन क्या है कि हम किसी स्पीसीज को ज़्यादा, मतलब जितनी रिक्वायरमेंट नहीं है उससे ज़्यादा क्या कर रहे हैं, हार्वेस्ट कर रहे हैं या उसका यूज कर रहे हैं। तो ओवर एक्सप्लॉयटेशन क्या बोला है, human have always depends on nature for food and shelter. हमेशा से ह्यूमन फूड और शेल्टर के लिए, आवास के लिए किस पे डिपेंड रहा है, नेचर पे। But when need turn to greed it lead to over exploitation of natural resources. और जब ये नीड किसमें कन्वर्ट हो जाती है, ग्रीड या लालच में कन्वर्ट हो जाती है, तो जितने भी फॉरेस्ट है, जितने भी नेचर है, उसका, इस नेचर का क्या हो रहा है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन स्टार्ट हो जाता है। Many species extinction in the last 500 year. कौन कौन सी, shelter, Steller sea cow, passenger pigeon were due to over exploitation by human. तो पिछले 500 सालों में कौन, Steller sea cow, passenger pigeon, जिनका ओवर एक्सप्लॉयटेशन के कारण क्या हो गया, एक्सटिंक्शन हो गया। प्रेजेंटली मेनी मेराइन फिश, अगर अपन करंट की बात करें तो presently many marine fish population around the world are over harvested, endangering, endangering the continued ex-, existence of some commercial importance species. यानी कहने का मतलब है कि आज करंटली अगर अपन बात करें तो बहुत सारी मेराइन फिश है जिनका ह्यूमन बहुत ज़्यादा ओवर एक्सप्लॉयटेशन कर रहा है, जिसकी वजह से population उसकी कंटिन्यूस क्या हो रही है, डिक्लाइन। जो थर्ड है वो क्या है, एलियन स्पीसीज इन्वेशन। कुछ ऐसी स्पीसीज हम बाहर से लेके आते हैं जो यहाँ पर क्या कर देती है, इन्वेसिव हो जाती है। तो क्या बोल रहा है, when alien species are introduce unintentionally और deliberately for whatever purpose some of them turn invasive. आप किसी भी पर्पज से लेके आते हो लेकिन कुछ स्पीसीज क्या हो जाती है, इन्वेसिव एंड कॉज डिक्लाइन और एक्सटिंक्शन ऑफ इंडिजिनस स्पीसीज, यानी जो एंडेमिक स्पीसीज है उनका क्या करना स्टार्ट कर देती है, एक्सटिंक्शन। देखो एग्जाम्पल क्या दे रखा है पहला कि Nile perch introduced into Lake Victoria in East Africa lead eventually to the extinction of an ecologically unique assemblage of more than 200 species of cichlid fish in the lake. जब नाइल पर्च को विक्टोरिया झील, कहाँ की, ईस्ट अफ्रीका की विक्टोरिया झील में इंट्रोड्यूस करवाया, तो उसकी वजह से वहाँ की जो नेटिव सिचलिड की स्पीसीज थी वो कितनी, मोर देन 200 सिचलिड की स्पीसीज क्या हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई। किसकी वजह से, सिर्फ नाइल पर्च की वजह से। फिर बोला you must be familiar with the environmental damage caused and threat posed to our native species by invasive weed species like carrot grass, यानी पार्थेनियम। यानी सबसे ज़्यादा जो आजकल इन्वायरमेंट को डैमेज कर रहा है वो कौन है, एक तो है कैरेट ग्रास जिसको हम क्या बोल रहे हैं पार्थेनियम, दूसरा है लेंटाना, तीसरा है वाटर हाइसिंथ जिसको हम बोलते हैं आइकोर्निया। ये तीन ऐसे इन्वेसिव स्पीसीज है या जो एलियन स्पीसीज है जो इन्वायरमेंट को कंटिन्यूस क्या कर रही है, डैमेज, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा बहुत सारी स्पीसीज क्या है एक्सटिंक्शन के कगार पे आ रखी है। नेक्स्ट बोला the recent illegal introduction of African catfish. African catfish को इलीगल इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम क्या है, क्लेरियन, Clarias gariepinus for aquaculture purpose imposing threat of indigenous catfish in our rivers. देखो एक अफ्रीकन कैटफिश है जिसका नाम है क्लेरियस गेरीपाइनस, जिसको इलीगली कहाँ इंट्रोड्यूस करवाया गया, इंडियन रिवर के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया गया, जिसकी वजह से यहाँ की इंडियन जो कैटफिश है वो क्या है, <clears throat> फेसिंग थ्रेट ऑफ एक्सटिंक्शन, है ना। नेक्स्ट बोल रहा है को एक्सटिंक्शन, जो फोर्थ वाला है को एक्सटिंक्शन क्या है, व्हेन स्पीसीज बिकम एक्सटिंक्ट, जब एक स्पीसीज एक्सटिंक्ट होती है the plant and animal species associate with in in an obligatory way also become extinct. जब एक स्पीसीज एक्सटिंक्ट होती है तो उससे ऑब्लिगेटरी एसोसिएट यानी जो म्यूचुअलिज्म वाली स्पीसीज है वो क्या करेगी, साथ साथ एक्सटिंक्ट हो जाती है। When a host fish, when a host fish become extinct, its unique assemblage parasite also meet the same fate. जब एक होस्ट फिश को आप क्या कर रहे हो, एक्सटिंक्ट कर रहे हो, तो उस पर प्रेजेंट जो पैरासाइट है जो सिर्फ और सिर्फ उसी फिश पे होगा वो भी एक टाइम क्या आता है, एक्सटिंक्ट हो जाता है। Another example of this case of co-evolved plant pollinator mutualism where extinction of one invariably lead to the extinction of the other. अगर अपन बात करें कोई भी जैसे युका और मोथ की बात करें तो जब आप युका प्लांट को एक्सटिंक्ट करोगे, उसको हटाओगे, तो मोथ भी उसके साथ साथ क्या हो जाएगा, एक्सटिंक्ट हो जाएगा। अब देखो इसके साथ क्वेश्चन देखते हैं, चार पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं।
देखो, which of following is the most important cause for animal and plant being drive to extinction. अपन ने बात करी थी सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। तो यहाँ पर क्या है, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन सबसे इंपॉर्टेंट जो कॉज है वो है। यहाँ पे भी बोला पादपों जंतुओं के विलोपन के कगार पे लाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारण है, क्या है, आवासीय क्षति और विखंडन सबसे महत्वपूर्ण कारण है। ठीक है, दूसरा मोस्टली इसी पे पूछे गए सारे। अमंग द इविल क्वार्टेट, चार इविल क्वार्टेट थे, क्या था, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, दूसरा को ओवर एक्सप्लोइटेशन, तीसरा था इन्वेशन ऑफ एलियन स्पीसीज और फोर्थ था को एक्सटिंक्शन। तो उन चार इविल क्वार्टेट में which one of considered as most important cause driving extinction of species. Same वापस पूछ लिया कि उस इविल क्वार्टेट में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, वही है हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। दोनों क्वेश्चन वापस रिपीट हुआ है। यहाँ पे भी बोला इविल क्वार्टेट में से कितने जाति विलोपन का सबसे महत्व, <clears throat> किसे जाति विलोपन का सबसे महत्वपूर्ण कारण माना जाता है, आवासीय क्षति और विखंडन को। यहाँ पे बोला habitat loss and fragmentation, over exploitation, alien species invasion and co extinction are cause for. ये चारों की चारों क्या है, Biodiversity लॉस की तो है, ये Biodiversity लॉस की कॉज है चारों, है ना। तो क्या बोले, habitat loss, fragmentation, over exploitation, alien species invasion and co extinction are cause for biodiversity loss. तो किसके लिए ये, Biodiversity लॉस के लिए, ना कि कंपटीशन, नेटलिटी या population एक्सप्लोजन, इसके लिए नहीं है, है ना। तो यहाँ पे भी बोल रहा है कि जो आवासीय क्षति, विखंडन, अतिदोहन, विदेशी जातियों का आक्रमण या सह विलुप्तता किसका कारण है, जैव विविधता क्षति का कारण है। Which of following is not a method of ex situ conservation. अब बात आ गई Biodiversity कंजर्वेशन की। तो सबसे पहले अपन Biodiversity कंजर्वेशन में दो मेथड देखते हैं, एक एक्स सिटू, दूसरा इन सिटू कंजर्वेशन। तो सबसे पहले अपन ex situ in situ conservation NCERT के थ्रू देखते हैं, फिर उससे रिलेटेड चार पांच क्वेश्चन है उनके बारे में बात करते हैं। ठीक है, देखो जब Biodiversity कंजर्वेशन की बात करें तो अपने को देखना है how do we conserve biodiversity, हम Biodiversity को कैसे कंजर्व करें। तो क्या बोल रहा है कि when we conserve and protect the whole ecosystem, the biodiversity at all level is protected, we save the entire forest to save the tiger. अगर आपको एक टाइगर को सेव करना है तो आप कंप्लीट फॉरेस्ट को क्या करोगे, सेव करना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब है कि एक स्पीसीज को सेव नहीं किया जा सकता, आप क्या करोगे, पूरे फॉरेस्ट को ही सेव करना पड़ेगा, कंप्लीट Ecosystem को। This approach is called in situ या ऑन साइट कंजर्वेशन। इसको यानी उसी जगह पर किसी स्पीसीज को कंजर्व करना क्या कहलाता है, इन सिटू या on site conservation. However when there are situation where an animal and plant endangered and threatened organism facing a very high risk of extinction in the wild in the near future.
यानी कुछ ऐसे अपन बोल सकते हैं थ्रेटनेड स्पीसीज होती है जो इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा क्या कर रही है, एक्सटिंक्शन की कगार पे है, तो उन स्पीसीज को अपन सेव करने के लिए क्या करते हैं, and need urgent measure to save it from extinction, ex situ conservation या off site conservation is the desirable approach. अगर ऐसी स्पीसीज है जो क्या कर रही है, एंडेंजर्ड है और थ्रेटनेड है, तो उसको आप जल्दी से जल्दी बचाना है तो उसको उस जगह से उठा के कहीं दूसरी जगह पर ले जाके क्या करो, कंजर्व करो। ठीक है, सबसे पहले अपन देखते हैं in situ conservation. Faced with conflict between development and conservation, ठीक है, many nation find it unrealistic and economically not feasible to conserve all their biological wealth. Invariably, the number of species waiting to be saved from extinction far exceed the conservation resources available. यानी बहुत सारी स्पीसीज है जो वेटिंग में है कि उनका क्या किया जाए, कंजर्वेशन किया जाए, तो उनको बहुत सारी कंट्री कंजर्व नहीं कर पा रही है या उनको कंजर्व करने के लिए अपने को बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली क्या होना पड़ेगा, स्टेबल होना पड़ेगा। नेक्स्ट बोल रहा है ऑन ए ग्लोबल बेसिस। अगर अपन ग्लोबल बेसिस की बात करें, this problem has been addressed by eminent conservation. They identified the maximum protection certain biodiversity hotspot. इस प्रॉब्लम को क्योर करने के लिए सबसे पहले क्या लिया गया, biodiversity hotspot, region with very high level of species richness and high degree of endemism. Hotspot वो एरिया है जहां पर स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होती है, ज्यादा होती है, वहां पर हाई एंडेमिज्म है। हाई एंडेमिज्म का मतलब वहां पर जो स्थानीय स्पीसीज है वो क्या होगी, ज्यादा। That species confined the region and not found anywhere else, जो और कहीं नहीं पाई जाती है। इनिशियली स्टार्टिंग में टोटल कितने हॉटस्पॉट थे, initially 25 biodiversity hotspot were identified but subsequently 9 more have been added to the list. पहले 25 थे, फिर 9 और ऐड कर दिए गए, तो आज अगर देखे जाए तो टोटल कितने हैं, 34, bringing the total number of biodiversity hotspot in the world to 34। Total कितने हैं, 34। ये चीज भी इंपॉर्टेंट है, क्या बोल रहा है, these hotspot are also region of accelerated habitat loss. ये एरिया भी क्या है, एक्सेलरेटेड हैबिटाट लॉस वाले। 3 ऑफ दीज हॉटस्पॉट इन 34 में से 3 कौन कौन से, वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका। एक तो क्या हो गया वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका, दूसरा इंडो बर्मा और तीसरा कौन है, Himalaya, cover over country exceptionally high biodiversity region. ये तीन ऐसे इंडिया के अंदर है जो बहुत ज्यादा Biodiversity को क्या करते हैं, कवर करते हैं। कौन कौन, वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका, इंडो बर्मा और हिमालय, है ना। फिर बोल रहा है all those all the biodiversity hotspot put together cover less than 2%। ये सारे मिलकर कितना एरिया कवर करते हैं, less than 2% of the earth land area. ये 2% से भी कम अर्थ का लैंड एरिया कवर करते हैं। The number of species they collectively हार्बर एक्सट्रीमली हाई, और जहां पर Biodiversity क्या है बहुत ज़्यादा। Strict protection of these hotspot could reduce ongoing mass extinction by almost 30%। जो सिक्स मास एक्सटिंक्शन जा रहा है उसको इन्होंने कितने परसेंट तक कम कर दिया गया है, 30% तक कम कर दिया। यानी सिंपल बात कहने की क्या है कि जितने भी हॉटस्पॉट है ये अर्थ के लैंड का ओनली 2% से भी कम पार्ट को क्या करते हैं, कवर करते हैं, जबकि इन्होंने सिक्स मास एक्सटेंशन की जो रेट है उसको लगभग 30% तक क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। नेक्स्ट बोले in India ecologically unique and biodiversity rich region are legally protected as biosphere reserve. अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर क्या है, in India ecologically unique and biodiversity rich region are largely protected as biosphere reserve. तो पहला तो हॉटस्पॉट हो गया, दूसरा कौन हो गया, बायोस्फीयर रिजर्व। इंडिया के अंदर बायोस्फीयर रिजर्व प्रेजेंट है जो लीगली क्या करते हैं, Biodiversity को कंजर्व करते हैं। नेशनल पार्क एंड सेंचुरी, तो तीन चार एग्जाम्पल हो गया, हॉटस्पॉट, नेशनल पार्क और sanctuary. India now has total कितने, 14 biosphere reserve, nineteen, 19 national park, 448 wildlife sanctuaries. India has also history of religious and cultural tradition that emphasize protection of nature. India का अगर अपन हिस्ट्री देखें तो बहुत सारे ऐसे रिलीजियस है जो क्या करते थे, Biodiversity को कंजर्व करते थे। In many culture tracts of forest were set aside. बहुत सारे ऐसे, अ, कल्चरल ट्रेडिशनल जो लोग थे वो क्या करते थे, कुछ ऐसी जगह फॉरेस्ट के पास छोड़ देते थे जिसको यूज किया जाता था कि इसमें Biodiversity कंजर्वेशन में। And all trees and wildlife within were venerated and given total protection. जहां पर क्या किया जाता था, स्पीसीज की पूजा की जाती थी, उसको वहां पे प्रोटेक्ट किया जाता था। सच सेक्रेड ग्रोव, इनको क्या बोलते हैं हम, sacred grove. Found in Khasi and Jaintia hills in Meghalaya. कहाँ देखने को मिलती है sacred grove? Khasi and Jaintia hills of hills in Meghalaya. Aravalli hills of Rajasthan, ये भी क्या है, एक टाइप का सेक्रेड ग्रोव है। Western Ghat region of Karnataka and Maharashtra का रीजन भी क्या है, सेक्रेड ग्रोव है। सरगुजा, चंदा, बस्तर एरिया ऑफ मध्य प्रदेश, ये भी किसका है, सेक्रेड ग्रोव है। In Meghalaya the sacred grove are the last refuge for large number of rare and threatened plants. जो मेघालय के खासी एंड जयंतिया हिल्स के जो सेक्रेड ग्रोव है, इन्होंने जो ऐसी प्लांट की स्पीसीज जो क्या है विलुप्त के कगार पे, उनको क्या दी है, शरण दी है। फिर बोल रहा है एक्सिटू कंजर्वेशन। अगर हम एक्सिटू कंजर्वेशन की बात करें तो in this approach threatened animal and plant are take out from their natural habitat and place in special setting where they can be protected and given special care. ऐसी स्पीसीज जो बहुत ज़्यादा क्या है, इंडेंजर्ड है, थ्रेटनेड है, उनको हम क्या करते हैं, उसके नेटिव प्लेस से हटा के कहीं ऑफ साइड ले जाकर उसका क्या करते हैं, स्पेशल ट्रीटमेंट करते हैं या कंजर्व करते हैं उसको। जैसे कौन-कौन, जूलॉजिकल पार्क, Botanical garden, warden, uh, wildlife safari park serve this purpose. कौन कौन? जूलॉजिकल पार्क हो गया, बॉटनिकल गार्डन हो गया या वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क है, ये सारे के सारे क्या है, एक्सिटू कंजर्वेशन के मेथड है। These are many animal that have become extinct in the wild but continue to be maintain in zoological park. ऐसे बहुत सारे एनिमल हैं जो वाइल्ड में यानी जंगल में, फॉरेस्ट में तो क्या हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन जूलॉजिकल पार्क में अभी भी क्या गए हैं, कंजर्व किए जा रहे हैं। नेक्स्ट बोला है in recent year ex situ conservation has advanced beyond keeping threatened species in enclosure. आज के टाइम में जो एक्स सिटू कंजर्वेशन है वो बहुत ज़्यादा क्या हो चुका है, एडवांस हो चुका है। नाउ गैमेट क्या कर सकते हैं अब, now gametes of threatened species can be preserved in viable and fertile condition for long period using cryopreservation technique. आज क्या कर सकते हैं, ऐसी स्पीसीज जो बहुत ज़्यादा या थ्रेटनेड है, जो इन फ्यूचर क्या हो सकती है, एक्सटिंक्ट हो सकती है, उनके गैमेट को हम वाइबल कंडीशन में जीवित और फर्टाइल कंडीशन में क्या कर सकते हैं, क्रायो प्रिजर्वेशन में उनको स्टोर कर सकते हैं। Egg can be fertilized in vitro and plant can be propagated using tissue culture method. और प्लांट को हम क्या करते हैं, <clears throat> टिश्यू कल्चर के मेथड से उसको वापस से डेवलप कर सकते हैं। Seeds of different genetic strain of commercial important plant can be kept for long period in seed bank. तो सीड बैंक भी क्या है, एक एक्सिटू कंजर्वेशन, यानी बहुत सारे सीड जो इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है उनको हम क्या करते हैं, सीड बैंक में स्टोर करके रखते हैं, तो वो भी क्या है, एक एक्सिटू कंजर्वेशन है। कुछ कन्वेंशन हुए थे, तो क्या बोला, biodiversity, biodiversity knows no political boundaries and its conservation is therefore collectively responsibility all of all nation. देखो यहाँ पर अगर Biodiversity को कंजर्व करना है तो आप पॉलिटिक्स नहीं लगा सकते, सबकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है Biodiversity को कंजर्व करना। The historic convention of biological diversity, तो पहला क्या था, द अर्थ समिट हुआ था, कन्वेंशन पहला सम्मेलन हुआ, held in Rio de Janeiro. कहाँ पे हुआ था, रियो डी जेनेरियो ब्राजील के अंदर हुआ था। कब, 1992। कॉल्ड अपॉन ऑल नेशन, सभी नेशन ने या सभी देशों ने क्या बोला, take appropriate measure, measure for conservation of biodiversity. क्या बोला, conservation of biodiversity and sustainable utilization of its benefit, कि हम क्या करेंगे, Biodiversity को कंजर्व करेंगे और उनका इस टाइप से सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन करेंगे ताकि Biodiversity लॉन्ग टाइम तक चल सके। In a follow up world summit, जो दूसरा सम्मेलन हुआ उसको हम क्या बोलते हैं, world summit on sustainable development. किसके बेसिस पे था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, हेल्ड इन 2002, 2002 के अंदर हुआ था। क्या <clears throat> हुआ कहाँ था, जोहान्सबर्ग, साउथ अफ्रीका के अंदर। टोटल 190 कंट्रीज ने क्या करा था, पार्टिसिपेट किया था, सबने एक कमिटमेंट किया, क्या किया, तो क्या बोल रहा है, 190 country pledged their commitment to achieve by 2010, हम कि हम 2010 तक क्या करेंगे, a significant reduction in current rate of biodiversity loss at global, regional and local level, कि हम 2010 तक क्या कर लेंगे, Biodiversity का जो लॉस हो रहा है उसमें रिडक्शन कर देंगे। कौन-कौन से लेवल पर, आप ग्लोबल लेवल पे, रीजनल लेवल पे और लोकल लेवल पे। अब इनसे रिलेटेड हम क्वेश्चन देखते हैं। देखो ये बोला which of following is not a method of ex situ conservation. अभी अपन ने देखा था एक्स सिटू कंजर्वेशन के कौन-कौन से मेथड थे। Hotspot, sorry, ex situ conservation के मेथड थे zoological park, botanical garden, wild life safari park, और अपन ने देखा था सीड बैंक, क्रायो प्रिजर्वेशन या इन विट्रो कंडीशन, है ना। तो यहाँ पे बोल रहा है नेशनल पार्क, जो कि क्या है, एक इन सिटू कंजर्वेशन है। तो ये तो कौन सा हो गया, इन सिटू, ये इन सिटू कंजर्वेशन है। माइक्रो प्रोपगेशन कैसा है, एक्स सिटू कंजर्वेशन है। क्रायो प्रिजर्वेशन कैसा है, एक्स सिटू, और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन भी कैसा है, एक्स सिटू। तो कौन सा एक्स सिटू कंजर्वेशन नहीं है, तो कौन सा नहीं है, नेशनल पार्क। तो निम्नलिखित में एक बाह्य स्थानीय संरक्षण की विधि कौन सी नहीं है, राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट बोला which of the following is not a method of in situ conservation of biodiversity, यानी सारे के सारे क्या है, इन सिटू कंजर्वेशन के हैं, लेकिन एक ऐसा है जो क्या है, एक्स सिटू का है। तो देखो बॉटनिकल गार्डन कैसा है, ex situ conservation. Botanical garden कैसा हो गया, ex situ conservation. Sacred grove कैसा हो गया, इन सिटू, ये भी कैसा है, in situ. Biosphere reserve India के अंदर 14 क्या है, इन सिटू कंजर्वेशन। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी क्या है, इन सिटू। तो कौन सा इन सिटू का मेथड नहीं है, बॉटनिकल गार्डन। ठीक है, निम्नलिखित कौन सा एक जैव विविधता के स्वस्थानीय संरक्षण की विधि नहीं है, बॉटनिकल गार्डन। क्यों? क्योंकि ये एक एक्स सिटू कंजर्वेशन है। ये बोला है in situ conservation refer to, in, in situ conservation किस चीज को रेफर करता है? इन सिटू कंजर्वेशन बोलता है कि हम क्या करेंगे, जैसे आपने बोला कि एक टाइगर को बचाने के कंप्लीट फॉरेस्ट को बचाना है, तो इन सिटू कंजर्वेशन भी उसी कॉन्सेप्ट पे चलता है कि एक स्पीसीज को नहीं बचाया जा सकता, एक स्पीसीज को बचाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पूरे के पूरे Ecosystem को सेव करना पड़ेगा। तो ये बोल रहा है conserve only high risk species, केवल हाई रिस्क वाली स्पीसीज को कंजर्व करते हैं, नहीं। कंजर्व ओनली इंडेंजर्ड स्पीसीज, नहीं, सभी को कंजर्व किया जाता है। कंजर्व ओनली एक्सटिंक्ट स्पीसीज, जो एक स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो चुकी है उसको कैसे कंजर्व करेंगे। फिर बोल रहा है protect and conserve the whole ecosystem, बिल्कुल सही बात है, पूरे के पूरे Ecosystem को हम क्या करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे और उसको क्या करेंगे, कंजर्व करेंगे। तो सर्वस्तरीय संरक्षण का संदर्भ क्या है कि समस्त पारितंत्र को बचाना और उसका क्या करना, संरक्षण करना।
नेक्स्ट बोला which of the following region of the global exhibit highest species diversity. देखो हाईएस्ट स्पीसीज डाइवर्सिटी अपन ने किसमें देखी थी? हॉटस्पॉट में देखी थी। और इंडिया के अंदर टोटल कितने हॉटस्पॉट थे? तीन हॉटस्पॉट थे। पहला था द वेस्टर्न घाट एंड श्रीलंका, दूसरा इंडो बर्मा और तीसरा हिमालय था। तो ये बोल रहा है मेडागास्कर जो कि हॉटस्पॉट नहीं है। फिर बोल रहा है हिमालयाज, हिमालयाज क्या एक हॉटस्पॉट है। अगर अपन बात करें अमेज़न रेन फॉरेस्ट और एक है वेस्टर्न घाट ऑफ इंडिया। तो अगर अपन हाईएस्ट Biodiversity की बात करें, जिसको आपने बोला था अमेज़न रेन फॉरेस्ट को लंग्स ऑफ प्लेनेट, तो सबसे ज्यादा जो Biodiversity देखने को मिलती है वो कहाँ देखने को मिलती है? अमेज़न फॉरेस्ट के अंदर। हालांकि हिमालयाज में भी है, वेस्टर्न घाट ऑफ इंडिया में भी है, मेडागास्कर में भी Biodiversity ज्यादा है, लेकिन पूरे वर्ल्ड की सबसे ज्यादा Biodiversity कहाँ है? अमेज़न रेन, रेन फॉरेस्ट के अंदर, है ना। तो ग्लोबल की बात की गई है, ठीक है, तो ग्लोबल की बात करेंगे तो अमेज़न रेन फॉरेस्ट में सबसे ज्यादा होगी। फिर बोला है earth summit held in Rio de Janeiro in 1992 was called. जो अर्थ समिट हुआ था 1992 ने, उसने क्या बोला था कि हम Biodiversity को कंजर्व करेंगे और उसका क्या करेंगे, sustainable utilization. To assess threat pose to native species by invasive weed species, नहीं ऐसा कुछ नहीं बोला। For immediate step to discontinue use of chlorofluorocarbon that were damaging the ozone layer, नहीं ऐसा कोई बात नहीं हुई थी। To reduce CO2 emission and global warming, global warming का भी नहीं था। क्या था? For conservation of biodiversity and sustainable utilization of its benefit. तो कौन सा था ये कॉन्सेप्ट, किसका था? अर्थ समिट का था, यानी जैव विविधता के संरक्षण के लिए और इसके लाभ के धारणीय उपयोग के लिए। लास्ट बोल रहा है the historic conservation of biological diversity, the earth summit was held in Rio de Janeiro in the year, यानी जो अर्थ समिट हुआ था कहाँ पे, रियो डी जेनेरियो में हुआ था, वो कब हुआ था? तो अभी अपन ने देखा था 1992 में हुआ था, जबकि वर्ल्ड समिट कब हुआ था? 2002 में हुआ था। तो रियो डी जेनेरियो का जो अर्थ समिट था वो हुआ था 1992 में, कहाँ पे? अ, ब्राजील के अंदर, ठीक है। Thank you so much.